हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बढ़िया। यहाँ पर मैं भी बिल्कुल एकदम मजे में। बच्चों, हम लोग के पास चल रहा है मटेरियल कॉस्ट, ईओक्यू का कंसेप्ट हमने देखा था लास्ट क्लास में, ईओक्यू के क्वेश्चन किए थे। हमारे पास दो तीन क्वेश्चन बस ईओक्यू के और बचे हैं, ईओक्यू का कंसेप्ट खत्म हो जाएगा। अगर ईओक्यू की अब हम बात करें तो पूरी तरीके से बच्चे सीख चुके हैं कि ईओक्यू के अंदर बेसिकली एक रिपीटेड ऑर्डर क्वांटिटी का कंसेप्ट है कि आखिर कितनी क्वांटिटी को हमें रिपीट करना है, कितनी क्वांटिटी का ऑर्डर देना है। उसके साथ एसोसिएटेड है ऑर्डरिंग कॉस्ट, जिसका फॉर्मूला है number of orders multiply by cost per order या A by R O Q multiply by O. दूसरी कॉस्ट हमारी एसोसिएटेड है कैरिंग कॉस्ट। कैरिंग कॉस्ट का मतलब है जो भी आपके पास यूनिट्स हैं उनको होल्ड करने का, स्टोर करने का खर्चा, जिसमें अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, स्टोरेज कॉस्ट और ऑब्सोलेसेंस लॉस कवर हो जाते हैं। इसके बाद में हमारे पास ईओक्यू का फॉर्मूला आ जाता है आपके पास under root two A O divide by C. A में ध्यान रखना है, ए का मतलब है annual requirement of raw material in quantity to be purchase, कितनी क्वांटिटी हमें एक साल में परचेज करनी है। ओ का मतलब है कॉस्ट पर ऑर्डर और सी का मतलब है carrying cost per unit per annum. Homework में आपको क्वेश्चन दिए गए थे, क्वेश्चन बड़े आराम से बन गए होंगे और जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपको लगेगा कि ये तो बहुत ही ज़्यादा आसान कंसेप्ट है। ईओक्यू खत्म होने के बाद जो हमारा दूसरा कंसेप्ट है लेवल सेटिंग, वो इससे भी बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत ज़्यादा आसान। और ये चैप्टर सिर्फ ईओक्यू और लेवल सेटिंग ही है। आप पास्ट ईयर क्वेश्चंस का भी लेवल देख रहे हैं, सारी चीज़ें देख रहे हैं, बहुत ही सिंपल है। आज हम लोग करने वाले हैं पास्ट ईयर क्वेश्चंस में आगे बढ़ेंगे। हमारे पास सिर्फ कुछ ही क्वेश्चंस बचे हैं ईओक्यू से रिलेटेड। यहाँ पर हमारे पास आपको आना है पेज नंबर 1.53 पर, पीवाईक्यू 32 पर, PYQ 32 page number 1.53, इस पर आ जाइए। जो आपके पास बुक रहती है वो मेरे पास ऐसे प्रिंटेड पेज में रख लेता हूँ मैं, जो जो करवा रहा होता हूँ वो क्वेश्चन निकाल के, अ, क्योंकि बुक पलटना पूरी पूरी मेरे लिए उतना आसान नहीं है। हाँ, ये बात सच है कि आप लोग कलर्ड बुक का मजा ले रहे हैं और मेरे print out black and white है, मैं उससे पढ़ा रहा हूँ, उसमें देख देख कर। जी, पीवाईक्यू 32 बहुत ही सिंपल, बहुत ज़्यादा आसान। देखते हैं जरा एक बार।
A limited A limited a toy company purchase its requirement of raw material from S limited at rupees 120 per kilogram. ठीक है जी। The company incurs a handling cost 400 plus freight 350 per order. एक ऑर्डर पे जो हमारा खर्चा आ रहा है वो आ रहा है हैंडलिंग का 400 और फ्रेट 350। तो हैंडलिंग का मतलब होता है लोडिंग, अनलोडिंग, सामान को उठाना, और फ्रेट हो गया लाने जाने का किराया। ये दोनों ही ऑर्डरिंग कॉस्ट हैं। तो इस क्वेश्चन के अंदर ऑर्डरिंग कॉस्ट के दो टुकड़े किए गए हैं। अगर आप बात करते हैं कि यहाँ पर कॉस्ट पर ऑर्डर कितना होगा तो 400 प्लस 350, 750 हमारे पास कॉस्ट पर ऑर्डर आएगा। Okay, the incremental carrying cost of inventory of raw material is 0.25 per KG per month. Per month दिया हुआ है। तो जो हमारे पास कैरिंग कॉस्ट है, और कैरिंग कॉस्ट के आगे एक इंक्रीमेंटल शब्द भी लिखा है, इसका क्या मतलब है देखते हैं। कैरिंग कॉस्ट 25 पैसे पर केजी पर मंथ है, हमें पूरे साल का चाहिए होता है, तो पूरे साल का आपके पास हो गया 3 रुपए। ठीक है, कहने incremental carrying cost of inventory of raw material is 0.25 per KG per month. In addition the cost of working capital finance on the investment in inventory of raw material is 15 rupees per KG per annum. अब देखिए, एक कैरिंग कॉस्ट तो आ गई 25 पैसे पर केजी पर मंथ, और फिर कह रहे हैं cost of working capital finance. मैंने पहले भी ये चीज बताई थी। देखिए वर्किंग कैपिटल के अंदर क्या आता है, current assets minus current liabilities. Current asset में हमारे पास कैश, बैंक, डेटर और एक चीज आती है स्टॉक। स्टॉक के अंदर एक स्टॉक आता है रॉ मटेरियल इन्वेंट्री। तो ये कह रहे हैं वर्किंग कैपिटल फाइनेंस, यानी इसको जो हम फाइनेंस करते हैं, यानी वर्किंग कैपिटल में जो पैसा लगाते हैं, तो जो पैसा वर्किंग कैपिटल में लगता है वो कैश, डेटर, स्टॉक सब चीजों में लगा हुआ है। उस फाइनेंस का जो इन्वेंट्री का हिस्सा है, इन्वेंट्री में जो इन्वेस्टमेंट है रॉ मटेरियल इन्वेंट्री में, उसके 15 रुपीज पर केजी पर एनम है। ये आपको इनडायरेक्टली इंटरेस्ट कॉस्ट बता रहे हैं। तो कैरिंग कॉस्ट इन्होंने दो टुकड़ों में दी है, और ये जो आपका वर्किंग कैपिटल फाइनेंस है ये बेसिकली सीधे लिख देते इंटरेस्ट कॉस्ट, पर अगर सीधे सीधे लिख देंगे तो फिर क्वेश्चन में मजेदारी कैसे बनेगी। तो यहाँ पर ये हमारे पास आ गया 15 रुपीज पर केजी पर एनम। तो कैरिंग कॉस्ट में दो हिस्से हैं, एक तो दे दिया 25 पैसे, चालाकी क्या करी पर मंथ दिया, चलो वो तो 3 रुपए हमने निकाल लिया। दूसरा है इंटरेस्ट का खर्चा, जो इंटरेस्ट का खर्चा है वो पर एनम दिया है, तो यहाँ पर 15 जोड़कर हमारी कैरिंग कॉस्ट 18 रुपीज आएगी। तो ये बढ़िया क्वेश्चन है, इसके जैसे दो क्वेश्चन हो रहे हैं सिमिलर जिनमें यही लाइन हमें मिलेगी, तो धीरे धीरे हमें आदत हो जाएगी। इसके बाद में अब जरा देखिए, ओ हमें निकालना पड़ा, ओ इन्होंने दो हिस्सों में दिया, 750 आ गया। फिर सी हमें निकालना पड़ा, दो हिस्सों में दिया था, वो भी आ गया हमारे पास। अब जरा देखिए, अब जो ए निकालना है वो भी ये तोड़ तोड़ कर देंगे।
Annual production of these toys, toys क्या है, प्रोडक्शन क्या है, इसका मतलब बात हो रही है फिनिश्ड गुड्स की। तो हम टॉय बनाते हैं, प्रोडक्शन का मतलब फिनिश्ड गुड्स का बनना। तो production of toys, finished goods जो बनेगा वो हमारे पास 60,000 यूनिट्स बनेंगी। ठीक है जी, पूरे साल में 60,000 यूनिट बनानी है। And 5 units of toys are obtained from 1 kilogram of raw material, और रॉ मटेरियल के 1 किलोग्राम से 5 खिलौने बन जाते हैं। पहले उल्टा होता था, अब जरा देखिए पहले क्या करते थे, ये ऐसे कहते थे फिनिश गुड्स 60,000 यूनिट बनाना है, ओके फिनिश गुड्स, और कहते थे रॉ मटेरियल की 1 यूनिट लगेगी तो 60,000, 2 यूनिट लगेंगी तो एक बीस, 3 यूनिट लगेंगी तो एक अस्सी। अब ये क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं रॉ मटेरियल का 1 केजी होगा, 1 केजी रॉ मटेरियल, और उससे 5 खिलौने बन जाएँगे, तो हर एक खिलौना 200 ग्राम का बन रहा होगा। बड़ा सिंपल है। तो अब यहाँ पर क्या होगा, 60,000 खिलौने बनाने हैं और रॉ मटेरियल के 1 केजी से 5 खिलौने बनते हैं, तो यहाँ पे डिवाइडेड बाई 5 हो जाएगा कि 1 केजी से 5 खिलौने, तो 60,000 खिलौनों के लिए कितने किलोग्राम रॉ मटेरियल चाहिए, 12,000 किलोग्राम रॉ मटेरियल आपको जरूरत पड़ेगी। उल्टा करके देखिए, 12,000 किलोग्राम रॉ मटेरियल है और 1 किलोग्राम से 5 खिलौने बनते हैं, तो देखिए कितने टॉयज हो गए, 60,000 टॉयज आपके बनकर तैयार हो गए। ठीक है, ओके, तो यहाँ पर हमें ए भी निकालकर दिखाना पड़ेगा। ओके जी, अब requirement, calculate economic order quantity of raw material. तो इसमें हमें ए भी निकालना है, ओ भी निकालना है, सी भी निकालना है, और क्वेश्चन कितने नंबर में दिया, 5 नंबर में। वैसे इस तरीके का क्वेश्चन 10 नंबर में होना चाहिए। तो सबसे पहले तो इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी निकालते हैं, P Y Q 32। Okay, simple है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Requirement number A B C. यहां पर आंसर निकाल देंगे और यहां पर दिखा देते हैं वर्किंग नोट। वर्किंग नोट को आप डब्ल्यू एन लिख सकते हैं। जिंदगी का सफर है ये कैसा सफर, कोई समझा नहीं कोई जाना नहीं। ठीक है जी, ए निकालना है annual requirement of raw material, बहुत ही सिंपल, 60,000 यूनिट्स ऑफ टॉयज यानी finish goods divided by 5 units in 1 kilogram. तो 12,000 किलोग्राम आपको रॉ मटेरियल की जरूरत पड़ेगी। Point number 1। Point number 2, ordering cost. Ordering के अंदर हैंडलिंग प्लस फ्रेट दोनों चीजें आएंगी, तो हैंडलिंग है 400, फ्रेट है 350, 750 पर ऑर्डर। और थर्ड हमारे पास सी, कैरिंग कॉस्ट के अंदर हमारे पास, कैरिंग कॉस्ट के अंदर हमारे पास इंक्रीमेंटल कैरिंग कॉस्ट दी हुई है और वर्किंग कैपिटल फाइनेंस, तो अलग-अलग की जरूरत नहीं है, सीधे 25 पैसे पर केजी per month 12 months plus 15 rupees पर केजी पर एनम, तो हमारे पास सीधा आ जाएगा 3 और 15 रुपीज 18 पर केजी पर एनम। ये हमारे पास तीनों चीजें निकल जाएंगी। 2 multiply by 12,000 <clears throat> multiply by 750 divided by 18 under root, आ जाओ जी 1000 किलोग्राम हमारा आ गया। पॉइंट नंबर ए का आंसर बिल्कुल सिंपल है, बहुत ही आसान। अगर किसी क्वेश्चन में एक जरा सी भी लाइन अलग होगी, एक जरा सा भी शब्द अलग होगा, तो वो क्वेश्चन क्लास में होगा। होमवर्क में सिर्फ वही क्वेश्चन हो सकते हैं जो बिल्कुल कॉपी पेस्ट हो, और वो भी मैं आपको साथ में बता बताकर होमवर्क के क्वेश्चन भी पहले रीड करवाकर कैसे होंगे बता रहा हूं। होमवर्क करने में पता है सबसे बड़ी चीज क्या होती है, जब आप होमवर्क करते हो और आपके क्वेश्चन के आंसर आते हैं तो जो एक कॉन्फिडेंस बनता है ना कि हाँ हम खुद से कर पा रहे हैं, पेपर में मजा आना शुरू हो जाता है, पेपर हल्का लगने लग जाता है। बहुत आसान पेपर है, पूरा का पूरा Costing कॉमन सेंस पे है, पूरा कॉमन सेंस। चीजों को समझो, अच्छा सामान का ऑर्डर देना है, जो ऑर्डर देंगे उसी को तो सेट करके रिपीट करते रहेंगे, हम घरों में भी ऐसे ही करते हैं। अच्छा ये ऑर्डरिंग कॉस्ट है, कैरिंग कॉस्ट, अच्छा कैरिंग कॉस्ट तो एवरेज लेंगे क्योंकि कभी स्टॉक पूरा होगा कभी जीरो हो जाएगा। तो पूरा कॉमन सेंस पे बैठ-, बैठा हुआ ये पेपर है, बहुत ही सिंपल है और इसमें 80-90 स्कोर करना बहुत आसान है, बहुत आसान। 100-100 नंबर भी आते हैं Costing में बच्चों के। और इसके बाद में एक तो ये चीज हो गई, दूसरा मैंने क्या कर रखा है, आपने देखा हो पीवाईक्यू और बीक्यू अलग-अलग बांट रखे हैं। पीवाईक्यू सेक्शन अगर मैं चाहूं तो बीक्यू के साथ मर्ज कर सकता हूं, फिर हो जाए क्वेश्चन 1 2 3 4 इस तरीके से। पर आप प्रैक्टिकली सोचिए, जब पीवाईक्यू करते हैं तो अंदर में ये फील आता है कि एक कोई ना कोई ऐसा अटेम्प्ट था जिसमें ये क्वेश्चन बच्चों ने एग्जाम में बैठ के किया था। अगर हम वो क्वेश्चन कर पा रहे हैं, it means जब हमारा अटेम्प्ट आएगा तो हम भी कर पाएंगे। ये कॉन्फिडेंस, ये सेक्शन जो अलग-अलग बांटा हुआ है उसकी वजह से आ पाता है। Requirement number B, Advise how frequently company should order to minimize its procurement cost, assume 360 days in a year. कह रहे हैं कि भाई एक तो 360 डेज हो गए पूरे साल में, कह रहे हैं how frequently company should order to minimize its procurement cost. तो प्रोक्योरमेंट कॉस्ट का मतलब मटेरियल को परचेज करने की कॉस्ट। तो बताइए मटेरियल को परचेज करने की कॉस्ट कब कम आती है? जब आप ईओक्यू पर ऑर्डर देते हो। तो ये सीधे कह देते कि फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑर्डर्स बताओ, इस लाइन को लिखने की जरूरत ही नहीं थी, सिर्फ आप वैसे ही बता देते कि आपका ऑर्डर शेड्यूल क्या है। अच्छा, how frequently company should order, ये वाली जो लाइन है, इस लाइन को कई बार बच्चा सोच लेता है कि ये नंबर ऑफ ऑर्डर्स पूछ रहे हैं। तो मैं आपको बता दूँ, ऑर्डर फ्रीक्वेंसी जब भी पूछी जाती है वो नंबर ऑफ ऑर्डर नहीं पूछते, इसको हम ऑर्डर शेड्यूल बोलते हैं, ऑर्डर फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। उसमें हम ये बताते हैं कि कितने दिन में ऑर्डर दिया जाएगा। आराम से देखिएगा, नंबर ऑफ ऑर्डर्स और ऑर्डर फ्रीक्वेंसी एक चीज नहीं है, जबकि पढ़ने में ऐसा लगता है कि हाँ ये एक ही चीज होगी। तो requirement number B, how frequently company should order. तो यहां पर ऑर्डर फ्रीक्वेंसी, लगता है ऐसा है कि शायद, अ, order schedule bracket how frequently company should place order, frequently company should order या प्लेस ऑर्डर। तो ये ऑर्डर शेड्यूल, इसको दूसरा बोला जाता है कि ऑर्डर डिलीवरी कितने दिन में होगी, वो अभी जब स्टॉक लेवल्स आएंगे वहां पर भी हमें देखने के लिए मिलेगा। इसका सिंपल सा फॉर्मूला होता है number of days divided by number of orders. Number of days की जगह बच्चा कई बार नंबर ऑफ मंथ या नंबर ऑफ वीक्स भी कर सकता है, वो जब कैलकुलेशन आएगी फिर बताऊंगा मैं आपको। इसमें वर्किंग नोट बनता है हमारा number of orders. Number of order बहुत सिंपल होता है, ए बाई आर ओ क्यू। तो एनुअल रिक्वायरमेंट है आपकी 12,000 किलोग्राम, 12,000 किलोग्राम पूरे साल की रिक्वायरमेंट है। एक ऑर्डर का साइज क्या है आपका 1000 किलोग्राम। तो पूरे साल में आप कितने ऑर्डर दोगे? 12 ऑर्डर दोगे। ठीक है, पूरे साल में आपके 12 ऑर्डर्स प्लेस होने हैं। ये है नंबर ऑफ ऑर्डर्स। अब ये जो पूछा जाता है how frequently company should place order या ऑर्डर शेड्यूल, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है एक ऑर्डर से दूसरे ऑर्डर के बीच में कितने दिन का गैप रहेगा, यानी कितने दिन में आप अगला ऑर्डर प्लेस करते हैं। तो ध्यान से देख लो एक बार, पूरे साल में कितने ऑर्डर, कितने दिन, 360, 360 डेज पूरे साल में हैं, और पूरे साल में आपको कितने ऑर्डर देने हैं, 12 ऑर्डर देने। ओके जी, तो हर 30 डेज में आपका एक ऑर्डर प्लेस होता होगा, या 12 ऑर्डर 12 महीने में दे रहे हो, एक साल यानी 12 महीने, तो 12 ऑर्डर 12 महीने में, यानी हर महीने आप एक ऑर्डर प्लेस करते होंगे। तो ऑर्डर शेड्यूल का मतलब होता है कितने दिन में आप ऑर्डर प्लेस करते हो। तो 360 डेज में 12 ऑर्डर है, यानी हर दिन, आ, हर 30 डेज में एक ऑर्डर होगा। अच्छा, नंबर ऑफ डेज इन्होंने कह दिया 360 है, क्वेश्चन में बोल दिया, ये देखिए क्वेश्चन ने कहा है कि आपको मानना है कि एक साल में 360 डेज है। अगर ये लाइन नहीं लिखी होती तो हम 365 लेते। 360 कभी भी अपने मन से नहीं लेना, क्वेश्चन में लिखा होगा तभी 360 लेना है, अदरवाइज 365 से ही क्वेश्चन करेंगे। दूसरा पॉइंट, क्या ये जो ऑर्डर शेड्यूल है ये डेज में ही करना जरूरी है? क्वेश्चन ने आगे लिख दिया 360 डेज है तो हमने डेज में निकाल दिया, वरना बच्चा इसको मंथ में भी निकाल सकता है। मंथ में कैसे करेगा? ऊपर नंबर ऑफ मंथ आ जाएंगे, पूरे साल में कितने महीने 12, ऑर्डर कितने 12, तो हर 1 मंथ में एक ऑर्डर जाता होगा। अच्छा, वीकली निकालना है तो पूरे साल में 52 वीक्स, पूरे साल में ऑर्डर 12, तो 52 बाई 12 यानी 4.33 वीक पर एक ऑर्डर प्लेस होता होगा। तो वीकली, मंथली, डेली किसी भी बेसिस पे निकाला जा सकता है। जो रिकमेंडेड है वो डेली है, जो सजेस्टेड आंसर आता है वो तीनों से आता है, पर डेली पे निकालो आप, कंफर्टेबल रहता है। ओके, इसकी रिक्वायरमेंट नंबर सी, तो नंबर ऑफ ऑर्डर्स और फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑर्डर्स में सुनने में लगता है एक जैसा है, लेकिन कभी भी आपसे पूछा जाए how frequently order should be place, तो study module suggested answer order schedule बताते हैं, जबकि पढ़ने में लगता है कि नंबर ऑफ ऑर्डर्स ही पूछा जा रहा है। ध्यान रखनी है बात। अभी जब क्वेश्चन धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे ये चीजें आपको सेट हो जाएंगी दिमाग में। Last point, calculate total ordering cost and total carrying cost per annum as per EOQ. तो ईओक्यू पर आपकी ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट कितनी होगी ये पूछ रहे हैं। तो ये तो भाई हमारे बाएं हाथ का खेल है, आ जाइए। Calculation of annual ordering and carrying cost as per EOQ. Hmm, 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 Annual ordering cost A by R O Q multiply by O. यहाँ पर ए बाई आर ओ क्यू की जगह आप नंबर ऑफ ऑर्डर से लिख सकते हैं क्योंकि बारह ऑर्डर आप पहले ही निकाल चुके हैं क्वेश्चन में। Twelve thousand divide by one thousand, बारह ऑर्डर हो गए, सेवन फिफ्टी ले रहे हैं हम। राउंड ऑफ ऑर्डर आए हैं आपके twelve thousand by one thousand, twelve round off आया है, नाइन थाउजेंड का खर्चा आ गया। Second annual carrying cost half of R O Q multiply by C. मैं पहले ही बता दूं नाइन थाउजेंड आएगा ये भी, क्योंकि ई ओ क्यू पर ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट इक्वल होती हैं, लेकिन number of orders round off आने चाहिए। अगर यही नंबर ऑफ ऑर्डर आ जाता ट्वेल्व पॉइंट टू तो हमें उसे थर्टीन करना पड़ता, जिसकी वजह से ऑर्डरिंग कॉस्ट बदल जाती। Half of R O Q multiply by C था eighteen, twelve thousand by two multiply by eighteen, sorry one thousand है, one thousand by two multiply by eighteen, nine thousand. जब भी क्वेश्चन आपसे ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट पूछे तो टोटल कर देना हमेशा, nine thousand plus nine thousand eighteen thousand. इन्होंने टोटल मांगा हो या ना मांगा हो, जब भी ऑर्डरिंग कैरिंग पूछे उसका टोटल करके दिखाइए। ये एक पैटर्न रहता है कि टोटल करके दिखा दो। अगर नहीं मांगा और आप नहीं करके आते तो नंबर नहीं कटेंगे, पर जनरली लोग शो करके दिखा देते हैं इसको कि भाई ऐसे शो होना है। तो पी वाई क्यू थर्टी टू एकदम सिंपल था, किसी तरीके की कोई दिक्कत इसमें नहीं है। ओके, हमारे पास एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है पी वाई क्यू फाइव और P Y Q twenty five, copy paste हैं दोनों, दोनों में से एक करेंगे हम। तो पी वाई क्यू फाइव हम करने वाले हैं। इसके बाद ई ओ क्यू के अकेले के, अभी जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो अब क्या होगा, अगला जो हमारा कंसेप्ट है वो है लेवल सेटिंग। अलग अलग लेवल्स आएंगे, बहुत ही सिंपल है, बहुत आसान, बहुत मजा आएगा आपको उसमें। ई ओ क्यू से भी ज्यादा आसान है। अब सोचो अगर कोई चीज ई ओ क्यू से भी आसान है तो कितनी आसान होगी। हम लोग तो इतना ई ओ क्यू, इतना ई ओ क्यू कर चुके हैं कि ई ओ क्यू आपके डी एन ए में पहुंच जाएगा, और आपके बच्चे जब पैदा होंगे, आपके खुद के बच्चे, तो उनके डी एन ए में ई ओ क्यू पहुंचेगा। जब आपके बच्चे पैदा होंगे वो रोएंगे नहीं, उआ उआ नहीं करेंगे, वो करेंगे E O Q, E O Q, ordering cost, carrying cost, total cost. <laughs> इतना अंदर बैठ जाएगा कुछ टाइम में आपके। इतने क्वेश्चन कर लेंगे हम लोग, इतने क्वेश्चन कर लेंगे, इतने एग्जाम्पल कर लेंगे कि अंदर बैठ जाएगा अंदर तक के हाँ भाई पूरी तरीके से समझ चुके हैं। आप कहोगे सर हमें समझ में आ चुका है, उसके बाद भी मैं कहूँगा पांच क्वेश्चन और कर लेते हैं, बस हो जाएगा क्लियर। हाँ जी, तो पी वाई क्यू फाइव बढ़िया क्वेश्चन है।
पी वाई क्यू फाइव के बाद फिर पी वाई क्यू में हमारे पास कोई भी क्वेश्चन नहीं बचेगा ई ओ क्यू का। अभी जो हम लेवल सेटिंग पढ़ने वाले हैं, इसके बाद अगला कंसेप्ट रहेगा हमारा, तो और जो क्वेश्चन आएँगे ना वो लेवल सेटिंग और ई ओ क्यू के मर्ज करके आएँगे, तो उसमें इतना इन डेप्थ ई ओ क्यू नहीं जाएगा जितना हमने अभी तक पढ़ा है। वहाँ सिंपली ई ओ क्यू पूछ लेगा, जैसे रिक्वायरमेंट वन ई ओ क्यू निकालो, टू थ्री फोर में कुछ और चीजें पूछेगा, वो देखेंगे हम आज। ठीक है, हमारे पास अगला क्वेश्चन है P Y Q five. P Y Q five page number है one point three five, page number one point three five P Y Q five. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको देख के ऐसा लगेगा कि सर ये क्वेश्चन तो हमने अभी करा है, इसकी जो रिक्वायरमेंट नंबर थ्री है बस वो रिक्वायरमेंट नहीं है, उसके लिए ही ये क्वेश्चन आपको करवाया जा रहा है। आ जाइए पढ़ते हैं। A company manufacture a product from raw material. तो भाई सारी दुनिया जो प्रोडक्ट बनाती है वो किसी ना किसी रॉ मटेरियल से ही बनाती है। Which is purchase at rupees sixty per K G. ठीक है जी, रॉ मटेरियल साठ रुपए पर केजी के रेट से है। The company incurs handling cost plus freight three sixty plus three ninety per order. Ordering cost तोड़ तोड़ के दे दी, बिल्कुल जैसे अभी पी वाई क्यू थर्टी टू में देखा था हमने। जरा थ्री सिक्सटी और थ्री नाइनटी को जोड़ना, सेवन फिफ्टी आ गया जी। चलो जी, ऑर्डरिंग कॉस्ट सेवन फिफ्टी आ गई। Incremental carrying cost of inventory of raw material point fifty per K G per month, तो पॉइंट फाइव पर के जी पर मंथ है, तो पूरे साल का हो गया छह रुपए। Plus in addition cost of working capital finance यानी interest on investment on inventory of raw material is rupees nine per K G per annum, पूरे साल का दे दिया, तो ये हो गया fifteen. Annual production of the product is one lakh unit, हम एक लाख यूनिट फिनिश गुड्स की बनाने वाले हैं, and two point five units obtained from one kilogram of raw material. एक किलोग्राम रॉ मटेरियल से टू पॉइंट फाइव यूनिट बनेगी, तो इसका मतलब हमारा रॉ मटेरियल हमें चाहिए फोर्टी थाउजेंड किलोग्राम। हमेशा रिवर्स करके भी देख लेना, forty thousand kilogram raw material, raw material से एक किलोग्राम से टू पॉइंट फाइव यूनिट बनती है, तो forty thousand multiply by two point five, एक लाख यूनिट बनकर तैयार हो जाएँगे। ठीक है जी, ये आ गया। तो बिल्कुल वही पी वाई क्यू थर्टी टू वाली टर्म्स हो गई सारी। पहली requirement calculate economic order quantity of raw material. ठीक है जी, ई ओ क्यू निकालते हैं, ये दस नंबर में दिया, ये ठीक है भाई, ये बात अच्छी लगी मेरे को यहाँ पर। पी वाई क्यू फाइव, Requirement number one EOQ two A O by C under root working note A one lakh unit finish goods की चाहिए, 2.5 यूनिट फिनिश गुड्स की बनती है इन वन के जी रॉ मटेरियल में, तो 40,000 किलोग्राम रॉ मटेरियल हमें चाहिए। Ordering cost, handling plus freight 360 plus 390, 750, और तीसरा ये दे देते हैं सी, 50 पैसे पर केजी per month plus rupees nine पर KG per annum, rupees 15 पर KG per annum. 2 multiply by 40,000 multiply by 750 divided by 15, 2000 kilogram. लो जी, ईओक्यू तो हमारे पास निकल गया। क्लियर है? ईओक्यू हमारे पास निकल कर आ गया। सेकंड रिक्वायरमेंट में इन्होंने ऑर्डर शेड्यूल पूछा है कि how frequently, uh, placing of orders. B, advise how frequently should order for procurement be placed. Procurement माने परचेज करना, मटेरियल को परचेज करने के ऑर्डर किस तरीके से दिया जाए। फ्रीक्वेंसी ऑफ प्लेसिंग ऑर्डर, इसको हम ऑर्डर शेड्यूल भी बोलते हैं, इसको हम दो ऑर्डर्स के बीच में गैप या इंटरवल भी बोलते हैं। ऐसे आपको एग्जाम में नहीं लिखने हैं तीन तीन, ये तो मैं इसलिए लिखवाता हूँ जिससे आपको नाम याद रहे कि तीनों बातें एक ही हैं। सिनोनिम है ये सब। इंटरवल बिटवीन टू ऑर्डर्स, दो ऑर्डर्स के बीच में कितना गैप रहता होगा। क्वेश्चन ने हमें दिया है कहीं पर 360 डेज, एक बार चल के देख लेते हैं कि भाई ये बात बोली है या नहीं बोली है। This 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 question के अंदर कहीं नहीं लिखा कि 360 डेज है। ओके, Number of days divided by number of orders. Month में वीक में भी निकाल सकते हैं। 365 divide by number of order के लिए हमें बनाना पड़ेगा working note, A by R O Q. पूरे साल में 40,000 किलोग्राम आपको मंगवाना है और एक बार में आप 2,000 किलोग्राम मंगवाते हो, 20 ऑर्डर हो गए और राउंड ऑफ है 20 ऑर्डर्स। 365 डिवाइड बाई 20, 18.25 डेज। आप अगर कभी भी आपका जो एक्यूरेट आंसर आता है उस वो फाइनल आंसर है सीधे लिख के खत्म कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास 18 या 18.25 डेज में हमारा एक ऑर्डर हो गया, तो अप्रोक्स 18 इसको लिख सकते हैं। ये हो गया हमारे पास point number B. Point number B आपको समझना है पॉइंट नंबर सी के लिए। पॉइंट नंबर सी के लिए ही मैं इस क्वेश्चन को करवा रहा हूँ। सी इसके अंदर एक अच्छा पॉइंट है, इसको नोट कर लीजिए, फिर हम देखेंगे पॉइंट नंबर सी। और क्लास में जितना पानी पी सकते हैं उतना पानी पीते रहिए। पानी पीने से बॉडी ऑक्सीडाइज रहती है, एक्टिव रहती है, नींद नहीं आती, बच्चा अटेंटिव रहता है। वरना अपना क्लास देखते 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 धड़म गया, थ, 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 हाँ सर कुछ कह रहे थे, कह रहे थे, हाँ सर क्या कह रहे थे, अच्छा ना, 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 धड़म। तो पानी पीते रहेंगे तो ऐसा नहीं होगा। और आपको जैसे पढ़ाई करते हुए अगर आईज में कई बार ड्राइनेस होती है, ऐसा होता है बहुत कि आँखें जलने लग गई ड्राइनेस, तो उसका क्या सॉल्यूशन होता है, आँखों पे बीच बीच में जाके मुँह धोइए, आँखों पे पानी मारिए, एकदम फिट हो जाएगा। मैं वो सारी चीज़ें आपसे शेयर करता रहता हूँ जो मैंने स्टूडेंट लाइफ में, अ, देखी कि भाई मेरे साथ ये चीज़ें हुई, तो उन चीज़ों को मैं बताता रहता हूँ। भाई जितना भी मेरा अपना एक Costing को लेकर, एफएम को, एसएम को लेकर ज्ञान है, वो एक अलग की चीज़ है, लेकिन मेरी एक जिम्मेदारी बनती है कि मैंने जो भी अपनी लाइफ के एक्सपीरियंस हैं स्टूडेंट लाइफ के, वो आपके साथ शेयर करता रहूँ। कुछ ना कुछ बच्चों के तो वो चीज़ें काम आ ही जाती हैं। जी, पॉइंट नंबर सी आ जाइए, पढ़ते हैं, ध्यान से देखना। Point number C, <clears throat> if the company propose to rationalise placement of order, rationalise का मतलब होता है बांटना। अगर कंपनी अपने प्लेसमेंट ऑफ ऑर्डर्स को बांटती है, ठीक है, company propose to rationalise placement of orders on quarterly basis. Quarterly basis यानी हम जो अपने ऑर्डर हैं वो क्वार्टरली दिया करेंगे। एक साल में 4 क्वार्टर होते हैं, क्वार्टर 1 2 3 4। हर क्वार्टर के अंदर आपके 3 महीने होते हैं। 12 महीने का पूरा साल है तो 4 हिस्सों में तोड़ेंगे तो 3 महीने का आपका एक, अ, क्वार्टर हो गया। तो क्वार्टरली बेसिस पे ऑर्डर देंगे, यानी कि हमारे जो नंबर ऑफ ऑर्डर्स हैं।
वो नंबर ऑफ ऑर्डर होंगे पूरे साल में चार, क्वार्टरली बेसिस। अगर मंथली बेसिस पे ऑर्डर दोगे तो ऑर्डर होते हैं बारह, अगर फिफ्टीन डेज पे ऑर्डर दोगे तो ऑर्डर हो जाते हैं चौबीस, वीकली ऑर्डर दोगे तो फिफ्टी टू ऑर्डर हो जाते हैं। तो क्वार्टरली बेसिस पर अगर दोगे तो चार, हाफ ईयरली बेसिस पे दोगे तो दो ऑर्डर हो जाते हैं, और अगर ऑर्डर ईयरली जाता है आपका तो एक साल का एक ऑर्डर हो गया सिर्फ, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन कह रहा है कि भाई हम पूरे साल में अगर चार ऑर्डर देना चाहें, अभी तो हम क्या कर रहे हैं, अभी तो हम अट्ठारह दिन में ऑर्डर दे रहे हैं, अब हम चाहते हैं हम तीन महीने में ऑर्डर दें पूरे। What percentage of discount in the price of raw material should be negotiated, तो हमें कितने परसेंट डिस्काउंट नेगोशिएट करनी चाहिए। अरे भाई ये कैसी बात हुई, पहले क्वेश्चन क्या थे लास्ट क्लास तक जो हमने देखे थे कि सामने वाला हमें बताता था कि तुम क्वार्टरली ऑर्डर दो, तुम इतने इतना ऑर्डर साइज दो तो मैं तुम्हें पांच परसेंट डिस्काउंट दूंगा, चार परसेंट डिस्काउंट दूंगा, तो हम statement of evaluation of discount offer बनाते थे। लेकिन यहां पर यह आपको डिस्काउंट दे नहीं रहा, आपसे पूछ रहा है कि कितनी डिस्काउंट लेनी चाहिए। इसका बड़ा सिंपल सा आंसर है, अगर आप ईओक्यू को फॉलो नहीं करोगे, आप ईओक्यू की जगह पर साल में चार ऑर्डर देने पर आओगे कि जी हम तो साल में चार ऑर्डर दिया करेंगे, ठीक है भाई दो साल में चार ऑर्डर। अगर आप ऐसा करोगे तो इससे आपकी कुछ क्या लगेगी, एक्स्ट्रा कॉस्ट लगेगी, क्योंकि ईओक्यू से सस्ता तो कोई होता नहीं। तो अगर ईओक्यू की जगह चार ऑर्डर देने जाओगे तो आपकी कॉस्ट एक्स्ट्रा लगेगी। ये जो आपकी एक्स्ट्रा कॉस्ट लगेगी, इतनी कम से कम हमें डिस्काउंट मिल जानी चाहिए। तो जो मान लो मेरे बीस हजार रुपए फालतू लग रहे हैं ईओक्यू ना मानकर, तो बीस हजार की सामने वाला डिस्काउंट दे दे, मेरा नुकसान सेट ऑफ हो जाएगा। तो इसमें बेसिकली इनडायरेक्टली हमें डिस्काउंट नहीं निकालनी, हमें निकालना है कितनी एक्स्ट्रा कॉस्ट लगेगी। जो एक्स्ट्रा कॉस्ट लगेगी वही हम डिस्काउंट ले लेंगे। आ जाइए, statement showing percentage of discount to be negotiated. Particulars, EOQ two thousand kilogram आपका है जो भी चल रहा है, और क्वार्टरली पर अगर आप आओगे तो दस हज़ार किलोग्राम मंगवाओगे। मैंने दस हज़ार कैसे लिख दिया, इसकी वर्किंग दिखाऊंगा मैं। आप एक साल में चार ऑर्डर दे रहे हो, आपको पूरे साल में मंगवाना कितना है, चालीस हजार। एक साल में चार ऑर्डर दोगे तो एक बार में कितना मंगवाओगे, टेन थाउजेंड। तो अब आपका ऑर्डर साइज टेन थाउजेंड हो जाएगा, नया आर ओ क्यू आपका टेन थाउजेंड होगा। अच्छा, यही अगर हाफ ईयरली बोलते तो ट्वेंटी थाउजेंड किलोग्राम हो जाता, फोर्टी थाउजेंड पूरे साल में मंगवाना है मुझे। ओके, अब आपको ध्यान होगा जब क्वेश्चन हमें डिस्काउंट बता देता था तो हम परचेज कॉस्ट लेते थे। अब मुझे बताइए क्या यहां पर आपको डिस्काउंट पता है? Answer is no. तो अगर मैं परचेज कॉस्ट लूं तो फोर्टी थाउजेंड किलोग्राम कितने रुपए से आ रहा है अभी? प्राइस इसका पहली लाइन में लिखा है साठ रुपए। तो यहां पे क्या आपको डिस्काउंट पता है भाई पांच परसेंट है दस परसेंट है कि नहीं पता? तो यहां पर परचेज कॉस्ट नहीं आएगी। परचेज कॉस्ट तब ली जाती है जब मुझे डिस्काउंट पता हो। यहां तो मैं डिस्काउंट निकाल रहा हूं कि आखिर कितनी डिस्काउंट आएगी। तो हमारे पास यहां पर एक्स्ट्रा कॉस्ट निकालनी है आपको कि ईओक्यू ना मानने की वजह से एक्स्ट्रा खर्चा कितना बैठ रहा है। तो एनुअल ऑर्डरिंग कॉस्ट, ईओक्यू पर आपके ऑर्डर हैं ट्वेंटी, निकाल चुके हैं आप ट्वेंटी ऑर्डर है ऊपर वर्किंग में, और क्वार्टरली का मतलब ये चार ऑर्डर। अगर आप इसको ऐसे भी करोगे फोर्टी थाउजेंड पूरे साल में डिवाइड बाई टू थाउजेंड किलोग्राम, ये हो गए आपके twenty, forty thousand divide by ten thousand, ये हो गए आपके four orders. Okay, multiply by ordering cost है आपकी seven fifty, fifteen thousand, three thousand. Annual carrying cost, आपको ध्यान है डिस्काउंट वाले केस में कैरिंग कॉस्ट भी बदल जाती थी, half of R O Q multiply by C, number of orders multiply by cost per order. हाँ जी, तो जब हम लोग डिस्काउंट हमें दी होती थी तो कैरिंग कॉस्ट बदल जाती थी, जैसे half of R O Q two thousand. अब क्वेश्चन मुझे कह दे मेरी कैरिंग कॉस्ट है जी दस परसेंट, तो मैं क्या करता इसके आगे दस परसेंट ऑफ सिक्सटी, साठ रुपए की एक यूनिट है, एक किलोग्राम, और यहां पर करता half of ten thousand kilogram multiply by ten percent of discount के बाद, जैसे मान लो ये छप्पन रुपए का हो गया तो फिफ्टी सिक्स, ऐसे करता मैं। लेकिन यहां पर तो मेरे को पता ही नहीं है कि आगे प्राइस होने क्या वाला है, तो इस सिचुएशन में हमारी carrying cost per unit per annum fix रहेगी। यहां पर कैरिंग कॉस्ट नहीं बदल सकते, ना यहां परचेज कॉस्ट ले सकते हैं, यहां सिर्फ एक्स्ट्रा कॉस्ट निकाल रहे हैं। आपको ध्यान होगा जो एक्स्ट्रा कॉस्ट वाले क्वेश्चन थे, एक्स्ट्रा कॉस्ट वाले या सेविंग वाले क्वेश्चन देखते हैं।
एक्स्ट्रा कॉस्ट या सेविंग वाले क्वेश्चन में क्या होता था, आ, आपके पास में वन मिनट, ये तो हो गया डिस्काउंट वाला। हाँ, एक्स्ट्रा कॉस्ट वाले में, एक्स्ट्रा कॉस्ट वाले में हम सिंपली क्या लेते थे, ऑर्डरिंग कैरिंग कॉस्ट ईओक्यू पर और ऑर्डरिंग कैरिंग कॉस्ट किसी दूसरे वाले लेवल पर। उसके अंदर हमारी जो कैरिंग कॉस्ट थी अगर 1.8 है तो वो दोनों जगह पर 1.8 ही है, 15% ऑफ 12 1.8 आ गया, तो कैरिंग कॉस्ट नहीं बदलती थी। अब यहाँ पर आप क्वेश्चन में जाकर देखेंगे तो क्वेश्चन ने आपको कैरिंग कॉस्ट कैसे दी हुई है, 15 रुपीज पर केजी पर एनम। परसेंटेज में खुद ही नहीं दी, उसको पता है कि क्वेश्चन के अंदर ये बात आएगी तो परसेंटेज से तो क्वेश्चन हिल जाएगा, परसेंटेज ऑफ प्राइस क्या होगा, तो परसेंटेज में नहीं दिया, सीधे लिख दिया 15 रुपए लेके चलो। तो यहाँ पर आप 15 रुपीज सीधे लेकर चलेंगे जी, 15 रुपए जी, ओके। तो यहाँ पर जब आपसे पूछा जाता है डिस्काउंट बताओ तो परचेज कॉस्ट नहीं लेनी होती, कैरिंग कॉस्ट नहीं बदलती, आपको सिर्फ एक्स्ट्रा कॉस्ट निकालनी है और क्वेश्चन खुद इंफॉर्मेशन ऐसे देगा जिससे आप ना फंसो। अगर परसेंटेज में देगा तो कैसे करेंगे, क्या होगा, वो भी बातचीत हम लोग आगे करेंगे, वो भी आएगा। 2000 बाई 2 मल्टीप्लाई बाई 15, ये आगे 15,000 और 10,000 बाई 2 मल्टीप्लाई 15, 75,000। तो यहाँ पर टोटल कॉस्ट कितनी आ गई, यहाँ पर टोटल कॉस्ट आ गई 30,000 और आपके पास दूसरे वाले में टोटल कॉस्ट आपकी आ जाएगी 78,000। अब बताइए आपकी एक्स्ट्रा कॉस्ट कितनी लगी। एक्स्ट्रा कॉस्ट यही है जो हमें मांगनी है, डिस्काउंट, इतनी ही हम डिस्काउंट चाहते हैं कम से कम। तो 48,000 आपके एक्स्ट्रा खर्च हुए हैं, हमें कम से कम इतनी डिस्काउंट मिलनी चाहिए। अगर हम ईओक्यू की जगह क्वार्टरली ऑर्डर पर जाते हैं, अगर हम ईओक्यू की जगह क्वार्टरली ऑर्डर पर जाते हैं तो हमारे 48,000 एक्स्ट्रा खर्च होंगे, तो आप उतनी डिस्काउंट दे दो। अब जरा क्वेश्चन में जाकर देखिए कि क्वेश्चन ने आपसे अमाउंट ऑफ डिस्काउंट पूछा है या नहीं। आ जाइए चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट क्या है जी, पढ़ते हैं। If company propose to do this, what percentage of discount, कितने परसेंट डिस्काउंट, तो आपको परसेंटेज में आंसर देना होगा। तो बड़ा सिंपल है, 48,000 के डिस्काउंट मुझे पूरे सामान के ऊपर चाहिए, ठीक है, और 1 किलोग्राम है 60 रुपए का, ओके आ जाइए। परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट, ये मतलब एक्स्ट्रा कॉस्ट या डिस्काउंट इतनी, ये टोटल है। डिस्काउंट पर केजी, 1 किलो पर कितनी डिस्काउंट चाहिए आपको?
एक किलो पर डिस्काउंट हो गई हमारी 48,000 की डिस्काउंट। पूरे साल में 40,000 किलोग्राम सामान खरीदना है आपको। 48,000 डिवाइड बाई 40,000, रुपीज 1.20 पर केजी की डिस्काउंट आपको चाहिए। 48,000 की डिस्काउंट 40,000 किलोग्राम सामान पे चाहिए, तो एक किलो पर एक रुपये बीस पैसे की डिस्काउंट। परसेंटेज ऑफ डिस्काउंट, अगर मैं इस डिस्काउंट की परसेंटेज निकालूं तो बड़ा सिंपल होता है ये। 1.20 की डिस्काउंट चाहिए, कितने रुपए का सामान है जी? सामान 60 रुपए किलो है, तो 60 रुपए पे एक रुपए बीस पैसे की आपको डिस्काउंट चाहिए। निकाल लीजिए कितने परसेंट डिस्काउंट आ गई, तो ये डिस्काउंट हमारे पास सिंपली आ गई 2%। यही हमारा मेन आंसर है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, इसे नोट कर सकते हैं आप लोग। मतलब आप समझे, पहले डिस्काउंट हमें दी जाती थी, अब हमसे पूछी जा रही है, तो पूछी जा रही है तो कुछ नहीं करना, एक्स्ट्रा कॉस्ट निकालनी है, जितनी एक्स्ट्रा कॉस्ट निकलेगी उतनी हमें डिस्काउंट दो। अगर आप कहते कि टोटल डिस्काउंट कितनी है तो 48, पर केजी डिस्काउंट कितनी है 1.2, और अगर आपसे पूछा जाए कि परसेंटेज में बताओ तो 2% डिस्काउंट की हमें जरूरत है। यहाँ वर्किंग नोट में मुझे एक चीज लिखनी है, मैं वो लिख रहा हूँ, इतने आप लोग इसको नोट कर लीजिए। आर ओ क्यू और order size in case of quarterly order. Quarterly orders में आपका आर ओ क्यू क्या रहेगा? आर ओ क्यू या फिर ऑर्डर साइज 40,000 किलोग्राम पूरे साल में खरीदना है, पूरे साल में आपके ऑर्डर हो गए चार, 10,000 किलोग्राम। इसका मतलब आपका R O Q 10,000 kilogram यहां पर बनने वाला है। बहुत ही बढ़िया, क्लियर है। एक हमारे पास इसका कॉपी पेस्ट क्वेश्चन है पी वाई क्यू 25, बिल्कुल कॉपी पेस्ट, कोई डिफरेंस नहीं पूरे क्वेश्चन में। P Y Q 25, P Y Q 21, 21, 25 तो हम कर चुके हैं, ये रहा पी वाई क्यू 21। पढ़ते हैं पूरा क्वेश्चन कॉपी पेस्ट, 10 नंबर का, वही रिक्वायरमेंट, फिगर्स भी सेम है, बस प्राइस बदल दिया स्टार्टिंग में। A company manufacture a product from a raw material which is purchase at 80 rupees. हमारे वाले क्वेश्चन में पी वाई क्यू 5 में 60 रुपए था। Company incurs handling cost and freight 370 and 380, 370 plus 380 हो गया 750 रुपए, तो ऑर्डरिंग कॉस्ट 750 आ गई।
Carrying cost of raw material 25 के पैसे पर केजी पर मंथ, तो 25 पैसे multiply by 12 month plus working capital finance की कॉस्ट 12 रुपीज पर केजी पर एनम, तो ये हो गया 15 रुपीज कैरिंग कॉस्ट। वहाँ भी हमारी कॉस्ट 15 है और 750 ऑर्डरिंग है। आगे कह रहे हैं हमें 1 लाख यूनिट बनानी है और 2.5 यूनिट बनेगी, तो यानी ए भी हमारा 40,000 किलोग्राम आ जाएगा। तो सब कुछ सेम है, फिगर्स भी सेम है। पहला ईओक्यू निकाल रहे हैं तो ईओक्यू 2000 किलोग्राम आ जाएगा। हमें ऑर्डर कितने दिन में देना चाहिए, 18 पॉइंट समथिंग डेज आए थे हमारे, तो 18 डेज अप्रॉक्स में हमें ऑर्डर देना चाहिए। और तीसरा कितने परसेंट हमें डिस्काउंट चाहिए, तो 48,000 की डिस्काउंट हमें चाहिए। जब परसेंटेज में निकालने की बात आएगी तो वही 48,000 किलोग्राम, 40,000, 48,000 की डिस्काउंट 40,000 किलोग्राम पर, तो 1.2 की डिस्काउंट चाहिए। अब परसेंटेज में निकालेंगे अगर 60 से तो 2% आ रहा था, अगर 80 रुपए से निकालूँगा मैं तो यही हो जाएगा 1.2 डिवाइड बाई 80, 1.5%। तो यहाँ पर हमारी डिस्काउंट की परसेंटेज 1.5 हो जाएगी। कॉपी पेस्ट क्वेश्चन है, ये होमवर्क में रहेगा आपके पास, पी वाई क्यू फाइव का कॉपी पेस्ट क्वेश्चन, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। अब हमारे पास ईओक्यू का लास्ट क्वेश्चन है। ईओक्यू का एक क्वेश्चन है जिसके अंदर मतलब बहुत ही खूबसूरती के से क्वेश्चन बनाया गया है। अब हम अभी तक जो ईओक्यू निकाल रहे थे वो सिंगल मटेरियल का निकाल रहे थे, इस क्वेश्चन के अंदर हमें दो मटेरियल दिए गए हैं और उसके बाद ईओक्यू पूरी तरह से खत्म, फिर हम लेवल सेटिंग वाले कंसेप्ट पे चले जाएँगे। बी क्यू फाइव हमने छोड़ा हुआ है, B Q five page number है आपके पास 1.2, बी क्यू फाइव बहुत ही बड़े क्वेश्चन है, इसमें आपको बहुत सारी चीजें सीखने के लिए मिलेंगी और दो मटेरियल्स को कैसे हैंडल करना है वो भी आएगा जी। Arnav limited manufacture a product X, तो प्रोडक्ट एक्स हो गया फिनिश्ड गुड्स, ये फिनिश्ड गुड्स प्रोडक्ट एक्स बनाते हैं, which requires two raw materials A and B in ratio of one is to four. तो दो रॉ मटेरियल हमें चाहिए ए और बी, और वन इज टू फोर के रेशो में चाहिए, यानी ए की अगर एक यूनिट चाहिए तो बी की चार, ए की दो यूनिट चाहिए तो बी की आठ, ए की तीन यूनिट चाहिए तो बी की बारह, और ए की चार यूनिट चाहिए तो बी की सोलह यूनिट चाहिए होंगी। तो वन इज टू फोर के रेशो में मटेरियल लगेगा। Okay, the sales department has estimated a demand of five lakh units of the product, product यानी फिनिश गुड्स, ठीक है।
For the year. To produce one unit of finished product four units of material A is required. Finished goods की एक यूनिट बनाने के लिए रॉ मटेरियल ए की चार यूनिट चाहिए। तो जैसे मैं कह सकता हूं गाड़ी के अंदर टायर, तो कार, एक कार बनाने के लिए चार टायर चाहिए, ठीक है जी। और अब स्टेपनी मत जोड़ने लग जाना, बात को समझो। चार दरवाजे ले लो, अब ये मत कहना हम पे फरारी है, फरारी में हम तो दो ही दरवाजे लेंगे जी। तो चार यूनिट लगेंगी मटेरियल ए की फिनिश्ड गुड्स बनाने में। तो बी की कितनी लगेंगी पहले आप ये बता दो। जितना भी ए लगता है उसका चार गुना, फोर टाइम्स बी लगता है। तो अगर ए की चार यूनिट लगेंगी तो बी की सिक्सटीन यूनिट्स लगेंगी। ये सब कुछ हम वर्किंग में करेंगे, ठीक है। अच्छा जी, ए की डिमांड कितनी है? पांच lakh unit. Stock position, stock दे दिया जी at the beginning of the year as given below. तो ये सब स्टॉक ओपनिंग स्टॉक है, बिगिनिंग यानी opening. Okay, product X that is finished goods, इसकी ट्वेल्व थाउजेंड यूनिट हम पे पहले से रखी है। अब मुझे एक बात बताइए, पांच लाख यूनिट बाजार में बिकेंगी जो डिमांड है, और बारह हजार यूनिट मेरे पे पहले से रखी हैं, तो मुझे इस साल कितनी यूनिट बनाने की जरूरत पड़ेगी? तो इसका मतलब मुझे four lakh eighty eight thousand unit बनाने की जरूरत पड़ेगी। ओके, मटेरियल ए और बी का भी ओपनिंग स्टॉक रखा है ट्वेंटी फोर थाउजेंड और फिफ्टी टू थाउजेंड यूनिट। तो मटेरियल ए और बी जितनी भी जरूरत मेरे को पड़ने वाली है उसमें चौबीस हजार और बावन हजार यूनिट पहले से, बाकी की खरीद लेंगे। जैसे मान लो मेरे को एक ही एक लाख यूनिट चाहिए, जरूरत है, तो चौबीस रखी हुई है, सेवेंटी सिक्स थाउजेंड यूनिट परचेज कर लो। ओके, इन सब के स्टॉक दे दिए। To place an order the company has to spend fifteen thousand. एक ऑर्डर का खर्चा पंद्रह हजार रुपये आता है, तो ट्रक वाला एक साइड के पंद्रह हजार रुपये लेगा, जब भी आएगा पंद्रह हजार रुपये चाहिए उसको। Company is financing its working capital using a bank cash credit thirteen percent per annum. जहां वर्किंग कैपिटल फाइनेंस की बात आ गई, बेसिकली इंटरेस्ट की बात कर रहा है, बेसिकली कैरिंग कॉस्ट की बात कर रहा है, तो सी की बात कर रहा है ये, ठीक है जी। तो थर्टीन परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट रेट है। Product X is sold at rupees one thousand forty per unit. कितने में प्रोडक्ट बिकता है उससे हमें कोई लेना देना नहीं। Material A and B purchase at one fifty and two hundred respectively. A एक सौ पचास रुपए में आता है, तो ए की कैरिंग कॉस्ट कितनी होगी? Thirteen percent of one fifty. B आता है टू हंड्रेड में, तो बी की कैरिंग कॉस्ट कितनी होगी? टू हंड्रेड Multiply by thirteen percent. Compute economic order quantity, first point, if order for both material is placed separately. अगर दोनों मटेरियल अलग अलग ऑर्डर किए जाते हैं, जैसे मैंने ट्रक वाले को बोला हेलो भाई साहब ट्रक भेज दो ए लेकर, तो उस पूरे ट्रक में ए भरा हुआ है, तो ठीक है कोई दिक्कत नहीं। ए के लिए under root two A O C निकालो, ओ वहाँ पर आ जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड, सी आ जाएगा एक सौ पचास रुपए का थर्टीन परसेंट, और annual requirement of raw material to be purchase हम कैलकुलेट कर लेंगे। फिर हमने फोन किया, अरे भाई साहब एक ट्रक और भेज दो बी का, अब बी का ट्रक आ रहा है तो बी का ईओक्यू सेपरेट निकल जाएगा। पहले सेपरेट वाला देखते हैं, सारी चीजें देखते हैं, फिर अभी क्या होगा, एक ही ट्रक के अंदर दोनों सामान एक साथ आएँगे। अब ऐसे में क्या करेंगे वो हमें सीखना है। तो पहले मैं आपको बी क्यू फाइव की अंडरस्टैंडिंग करवाता हूं कि आखिर बी क्यू फाइव है क्या, क्योंकि इसके बाद तो हमें ई ओ क्यू इस तरह से मिलेगा नहीं। अंडरस्टैंडिंग लिख लेते हैं यहां पर, अंडरस्टैंडिंग देखो जी, एक है सप्लायर, सप्लायर से सामान परचेज किया जाता है, परचेज ऑफ रॉ मटेरियल, और वो सामान जाता है स्टोर में, स्टोर से सामान फैक्ट्री में जाता है, जिसको हम बोलते हैं कंजम्पशन, कि कंज्यूम हो रहा है जी, कंजम्पशन ऑफ रॉ मटेरियल, और ये गया फैक्ट्री में, और फैक्ट्री से बाहर निकलता है फिनिश्ड गुड्स। ठीक है, अभी समझ लो फिर आराम से नोट कर लेना। अब आप मुझे बताइए फिनिश्ड गुड्स की सेल कितनी है? फाइव लाख यूनिट्स। ओके, इसमें से हमारे पास फिनिश्ड गुड्स का ओपनिंग स्टॉक रखा है ट्वेल्व थाउजेंड यूनिट। तो मुझे बताइए आपको प्रोड्यूस कितना करना पड़ेगा? Four lakh eighty eight thousand units, इतनी आपको प्रोड्यूस करनी पड़ेंगी। सोल्ड कितनी है? पांच लाख। तो मुझे बताइए फैक्ट्री से प्रोडक्शन जो होगा, प्रोडक्शन इन फैक्ट्री, फैक्ट्री के अंदर जो प्रोडक्शन होने वाला है वो होगा हमारे पास फोर लाख एटी एट थाउजेंड, और फिनिश्ड गुड्स की बारह हजार यूनिट पहले से स्टोर में, जो भी वेयर हाउस है, रॉ मटेरियल जहां रखा जाता है उसे हम बोलते हैं स्टोर, और फिनिश्ड गुड्स जहां पे रखा जाता है उसे बोलते हैं warehouse, showrooms. Finish goods showrooms पे मिलता है, वेयर हाउस पे मिलता है, और रॉ मटेरियल के लिए बोलते हैं स्टोर में रखा हुआ है। तो फैक्ट्री से जो आपका जितना भी प्रोडक्शन होता है वो वेयर हाउस में चला जाता है। तो आपको सिर्फ four lakh eighty eight thousand unit बनानी है, बारह हजार यूनिट पहले से हैं वहां पर, पांच लाख यूनिट उनके पास हो जाएंगी, वो उसे बेच देंगे। ये तो प्रोडक्शन हो गया। अब कंजम्पशन की बात करते हैं।
कंजम्पशन में दो मटेरियल है हमारे पास, मटेरियल ए और मटेरियल बी, ठीक है। क्वेश्चन ने बोला है कि मटेरियल ए कितना लगेगा, क्वेश्चन ने बोला है मटेरियल ए चार यूनिट लगेगा, चार यूनिट मटेरियल ए की लगेगी, ठीक है जी। तो four lakh eighty eight thousand unit finish goods की बनानी है, इसमें चार यूनिट रॉ मटेरियल ए की लगेंगी, तो रॉ मटेरियल ए कितना कंज्यूम होगा जी, nineteen lakh fifty two thousand units of raw material A लगने वाली है। ये सब अभी हम लिख के करेंगे, सबका वर्किंग नोट बनाऊंगा, एक अंडरस्टैंडिंग करवा रहा हूं। अब बी कितना लगेगा, क्वेश्चन ने बोला है ए और बी का रेशो, ए और बी का रेशो वन इज टू फोर का है, यानी बी चार गुना ज्यादा लगेगा। अगर ए एक यूनिट लगेगा तो बी चार यूनिट लगेगा, तो ये तो चार गुना लगने वाला है भैया, चार गुना लगने वाला है तो इनका तो रेशो वन इज टू फोर है, तो सीधा चार गुना लिख सकते हो। मैं आपको बता दूं nineteen fifty two multiply four, ये seven eight zero eight thousand units of raw material B लगने वाला है। ओके, वैसे अगर मैं लिखूं तो four lakh eighty eight thousand finish goods multiply by sixteen units लगेंगी बी की। सिक्सटीन यूनिट कैसे, चार गुना of A, four times of A, ये आ गया, ये कंजम्पशन है। इसके बाद में बात आती है परचेज की, कि खरीदना कितना पड़ेगा। तो मटेरियल ए और मटेरियल बी अगर मैं खरीदने की बात करता हूं, परचेज ऑफ रॉ मटेरियल, तो भाई जितनी भी आपकी कंजम्पशन है नाइनटीन फिफ्टी टू थाउजेंड और इसकी सेवेंटी एट जीरो एट, इतना ये मटेरियल कंज्यूम होने हमारे ए और बी। इनमें से ए की चौबीस हजार यूनिट हमारे पास पहले से हैं और बी की फिफ्टी टू पहले से हैं, तो जो यूनिट पहले से हैं वो खरीदने की जरूरत नहीं है। तो minus twenty four thousand and minus fifty two thousand, तो ए कितना खरीदना पड़ेगा भैया, nineteen fifty two minus twenty four, nineteen lakh twenty eight thousand तो ये खरीदना पड़ेगा, और seventy eight zero eight minus fifty two, seventy seven fifty six thousand B खरीदना पड़ेगा। ये हमारी परचेज आ गई। तो आपको परचेज इतनी यूनिट करनी पड़ेगी, और जो परचेज होती है वो ईओक्यू में काम आती है, under root two A O by C में जो ए है वो है annual requirement of raw material to be purchase. अब आप लोग इसको नोट कर लीजिए, ये लीजिए फुल स्क्रीन कर देता हूं मैं इसको, इसे आप लोग नोट कर लीजिए।
ये जितनी भी वर्किंग हम लोग की यहाँ पर लिखी हुई है, अभी हम लोग इसको वर्किंग नोट्स भी बनाएंगे। ये सिर्फ अंडरस्टैंडिंग है। अंडरस्टैंडिंग का मतलब होता है बच्चों कि सिर्फ आपके समझने के लिए, ऐसा एग्जाम में कुछ करने की जरूरत नहीं। कई बार बच्चे पूछते हैं सर ऐसा चार्ट भी बना सकते हैं, कोई नीड नहीं है। अभी आपको इसके सिंपल सिंपल वर्किंग नोट बनवाए जाएंगे और आप इसको पॉज करके भी लिख सकते हैं। अगर आप पॉज कर देते हैं वीडियो और फिर नोट करते हैं तो उसमें टाइम कैलकुलेट आपका नहीं होगा, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया जी, फिनिश्ड गुड्स की 5 लाख की सेल होनी है, 12,000 हमारे पास पहले से, तो 488 बनाएंगे। अब रॉ मटेरियल कितना लगेगा इसमें, ए की लगेंगी 4 यूनिट, तो बी की लगेंगी 4 टाइम्स ज़्यादा, 16 यूनिट। तो 1952 और 78 लाख 8,000 यूनिट्स इनकी लगेंगी। खरीदना कितना पड़ेगा, जितना जितना ओपनिंग स्टॉक है वो माइनस कर दीजिए, रिमेनिंग पोर्शन आपको परचेज करना पड़ेगा, ठीक है। अब हम जाकर क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट देखेंगे कि भाई आखिर रिक्वायरमेंट थी क्या। क्वेश्चन की requirement number A, if purchase order for both materials is placed separately, यानी ए का ऑर्डर अलग दिया जाता है और बी का ऑर्डर अलग दिया जाता है, तो क्या होगा। ईओक्यू निकालना है। हमने अभी ए की कैलकुलेशन करी है कि परचेज कितना करना है, तो ए की कैलकुलेशन हमारे पास आ गई है। ऑर्डरिंग कॉस्ट 15,000 है, कैरिंग कॉस्ट ए की 13% ऑफ 150 रहेगी और बी के लिए 13% ऑफ 200 रहेगा। किस तरीके से कैलकुलेशन होगी देखिए। Requirement number A, calculation of calculation of EOQ if order is placed separately. तो क्वेश्चन ने पहले वाले में हमारे से सेपरेटली मांगा है और उसके बाद में एक साथ मांगेगा। EOQ equals to two A O by C material A. तो अगर हम मटेरियल ए की बात करें, 2 मल्टीप्लाई बाई ए कितना आएगा, 1928। Ordering cost 15,000, carrying cost 150 rupees की 13% है, यानी 19.5 हो गई, 13% ऑफ 150 अंडर रूट।
Two multiply by nineteen twenty eight thousand multiply by fifteen thousand divided by nineteen point five equals to जो भी आया अंडर रूट fifty four thousand four hundred sixty two point four zero seven, तो सिक्सटी टू यूनिट्स पर ख़त्म कर देते हैं, round off point four zero units भी लिख सकते हैं। तो ए का हमारे पास निकल आया कि भाई fifty four thousand four hundred sixty two unit A की हम एक बार में मंगवाएंगे। मटेरियल बी की अगर बात की जाए, material B two multiply by seventy seven lakh fifty six thousand इसकी परचेज निकल कर आई है। अभी वर्किंग नोट बनाएंगे इसका, ऐसे चित्रकारी नहीं करनी हमें एग्जाम में, प्रॉपर वर्किंग नोट बनाएंगे। और ये है thirteen percent of two hundred, twenty six rupees हो गया। Two multiply by seventy seven fifty six thousand multiply by fifteen thousand divide by twenty six under root ninety four thousand six hundred units आपके पास इसका आ गया। ओके, तो इसमें ओ दिया हुआ था, सी दिया हुआ था दोनों का। तो भाई किसी एक मटेरियल का पूछते थे अभी तक तो एक मटेरियल का डेटा दे देते थे। अब इन्होंने हमसे दो मटेरियल का पूछा है तो दोनों मटेरियल का डेटा दे दिया, हमने अकॉर्डिंगली निकाल दिया। कोई दिक्कत वाली बात ऐसी नहीं है, सिंपल है बिल्कुल, कोई इशू नहीं है। ओके, अब हमारे पास में वर्किंग नोट में हम सारी कैलकुलेशन दिखाएंगे। वर्किंग नोट देखिएगा, फर्स्ट, क्या इस तरीके का क्वेश्चन दो मटेरियल वाला आज तक एग्जाम में आया है? आंसर is no, दो मटेरियल वाला क्वेश्चन आज तक कभी एग्जाम में नहीं आया, लेकिन कभी आ जाए तो हमें आना चाहिए कि किस तरह से कैलकुलेशन होती है। क्वेश्चन बहुत अच्छा है ये और आसान है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। सबसे पहले इस क्वेश्चन के अंदर हमें निकालना पड़ेगा कि production of finished goods X कितना है। प्रोडक्शन ऑफ एक्स, एक्स हमारे पास फिनिश्ड गुड्स है इस क्वेश्चन में। प्रोडक्शन निकालने का बड़ा सिंपल सा तरीका है, sales minus opening stock plus closing stock. इस क्वेश्चन में क्लोजिंग स्टॉक नहीं दिया गया, तो सेल कितनी होनी है जी? फाइव लाख। ओपनिंग स्टॉक हमारे पहले, पास पहले से एक्स का कितना है? ट्वेल्व थाउजेंड यूनिट। अगर क्लोजिंग स्टॉक होता तो वो ऐड हो जाता, पर वो नहीं दिया गया, कोई बात नहीं। Four lakh eighty eight thousand units आपको एक बार में बनानी है पूरे साल में, ठीक है। अब B, consumption of A, raw material A की कंजम्पशन कितनी होगी? Four lakh eighty eight thousand units हमें एक्स की बनानी है। एक यूनिट बनाने में फोर यूनिट्स ऑफ ए लगता है, तो four lakh eighty eight thousand multiply by four, nineteen lakh fifty two thousand unit consume होंगी। इसी के साथ में मैं लिख देता हूं purchase of A, purchase of A, consumption होनी है 1952, पहले से ओपनिंग स्टॉक रखा हुआ है तो खरीदना कम पड़ेगा, तो nineteen lakh fifty two thousand consume होना है। पहले से आपके पास 24,000 यूनिट्स रखी हुई हैं, तो आपको परचेज करना पड़ेगा nineteen lakh twenty eight thousand. Closing stock होता है तो जोड़ देते हैं, वो क्वेश्चन के अंदर गिवन नहीं है। C consumption of B four lakh eighty eight thousand units multiply by sixteen units of B. B की 16 यूनिट लगेंगी, यहां पे लिख भी देता हूं, 4 टाइम्स ऑफ ए। ए और बी का वन इज टू फोर का रेशो था, यानी जितना भी ए लगेगा उसका 4 गुना बी लगेगा। ओके, तो यहां पर आ गया 488 मल्टीप्लाई बाई 16, 78 लाख एट थाउजेंड। कई बार बच्चा पूछता है क्या सर हम 1952 का ही मल्टीप्लाई बाई 4 कर दें, 4 गुना लगना है? यस कर सकते हैं, सेम आंसर आएगा। Units purchase of A, sorry B, seventy eight lakh eight thousand units minus opening stock है 52,000। इसका फॉर्मूला क्यों नहीं लिखा मैंने? ऊपर ए के लिए फॉर्मूला लिख चुका हूं, सेम फॉर्मूला परचेज का बी के लिए, तो एक फॉर्मूले को बार बार लिखने की कभी क्वेश्चन में जरूरत नहीं होती, एक बार लिख दिया काम खत्म। ये आ गया seventy seven lakh fifty six thousand units. अब आप ये देखिए कि अगर यही वर्किंग नोट मैंने स्टार्टिंग में बनवा दिया होता तो बहुत कंफ्यूजन होता। पहले चार्ट बना के समझ लिया है तो अब चीजें क्लियर होंगी कि हाँ ठीक है ये इस तरह से चल रहा है, लेकिन बिना चार्ट के बिना अंडरस्टैंडिंग के करते तो दिक्कत आती। अभी जब हम आगे आगे बढ़ते जाएंगे तो इतने सारे सिमिलर क्वेश्चन हमें मिलेंगे इस तरीके के कि हमें ये चीजें याद होती चली जाएंगी और हमारे लिए बहुत आसान हो जाएंगी। तो ये हमारे पास इसका पॉइंट नंबर ए खत्म हो गया। ये 10 मार्क्स का क्वेश्चन है, इसका पॉइंट नंबर ए खत्म हो गया। हमारे पास कंजम्पशन से हमने परचेज पे आ गए, ईओक्यू सेपरेटली निकाल दिया। क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट नंबर 2, ये ए था तो working note A B C कर दिए मैंने, वर्किंग नोट करने चाहिए थे मुझे 1 2 3, कोई बात नहीं, 1 2 3। अब हमारे पास में रिक्वायरमेंट नंबर बी क्वेश्चन की, क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट नंबर बी है if purchase order for both material is not placed separately. अब हम सेपरेटली ऑर्डर नहीं दे रहे। Okay, EOQ, if purchase order is not placed separately.
ओके, अगर आप सेपरेट ऑर्डर नहीं देंगे तो EOQ A and B combined आएगा, two A O by C, formula नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा। यहां पर हम इसकी वर्किंग करेंगे। अभी वर्किंग के लिए मैं जगह छोड़ रहा हूं क्योंकि हमें ए निकालना है और सी निकालना है। इसके बाद में हमारे पास जैसे कंबाइंड आ जाएगा तो फिर यहां पर मटेरियल ए कितना होगा इस कंबाइंड में और मटेरियल बी कितना होगा कंबाइंड में आएगा। दो दो लाइनें, दो दो लाइनें चाहिए लिखने के लिए क्योंकि न्यूमरेटर डिनोमिनेटर रहेंगे यहाँ पर। अब जरा देखिए अब क्या स्थिति आ रही है। अभी तक जो आपने स्थिति देखी है और अब जो स्थिति आने वाली है उसमें थोड़ा सा फर्क है। आसान बहुत है, बहुत सिंपल है, इतना नोट करिए, फिर मैं आराम से बताता हूं आपको। बहुत सिंपल केस है, बहुत आसान केस। हम्म, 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 हम्म। ला, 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 ला। हाँ जी, देखिए आराम से समझना, इतना लिखकर आप लोग छोड़ दीजिए। यहां पर मैं लिख रहा हूं वर्किंग नोट, आप लोग मत लिखना, वर्किंग नोट के लिए मैं टाइम दूंगा आपको, पहले समझने वाली चीज है, ठीक है। सबसे पहले annual requirement A and B combined आएगा, दोनों की परचेज एक साथ लेंगे अब हम। तो बड़ा सिंपल है, ए पूरे साल में कितना मंगवाना है 1928, बी कितना मंगवाना है 7756, 1928 7756। हमने दोनों मटेरियल जोड़ लिए 9684,000 यूनिट्स। इसका मतलब हमारे पास कंबाइंड यूनिट नाइनटीन लाख ninety six lakh eighty four thousand है। बिल्कुल सिंपल है। जब हम दोनों का ईओक्यू एक साथ निकाल रहे हैं, पहले हम क्या सोच रहे थे कि एक सप्लायर ये है और एक सप्लायर ये है, इस तरह से समझना आप। इसके पास से जो ट्रक आएगा उसमें ए रखकर आएगा और इसके पास से जो ट्रक आएगा उसमें मटेरियल बी रखकर आएगा। या मान लो एक ही सप्लायर से ए के लिए ट्रक अलग आएगा और बी के लिए अलग आएगा, तो ए की परचेज क्वांटिटी ले ली, ए की कैरिंग कॉस्ट ले ली, बी की परचेज क्वांटिटी ले ली, बी की कैरिंग कॉस्ट ले ली, दोनों का ईओक्यू सेपरेटली आ गया। अब ये कह रहे हैं कि एक ही सप्लायर से एक ही ट्रक के अंदर ए और बी दोनों रखे हुए आएंगे, यानी इसी ट्रक के अंदर ये सप्लायर ए एंड बी दोनों आने हैं इसी ट्रक के अंदर। ओके, तो इसके अंदर देखिए हमें सबसे पहले सोचना होगा कि पूरे साल में परचेज दोनों की कितनी करनी है। तो ninety six lakh eighty four thousand दोनों की परचेज है, ठीक है, point number one. Point number two, ordering cost कितनी रहेगी? ऑर्डरिंग कॉस्ट ट्रक की पंद्रह हजार है, ट्रक का एक चक्कर पंद्रह हजार रुपए का है, वो सेम रहेगा, उसमें कोई फर्क नहीं है। Point number three, carrying cost की बात आएगी। तो अब हमारे पास जो कैरिंग कॉस्ट आने वाली है, कैरिंग कॉस्ट का मतलब है एक यूनिट पर लगने वाला पूरे साल का कैरिंग कॉस्ट का खर्चा, carrying cost per unit per annum. पर इसके अंदर तो ए भी है, बी, बी भी है, कुछ यूनिट ए, कुछ डब्बे ए के हैं, कुछ बी के हैं, ये ए का डब्बा, ये बी का डब्बा, ये ए का, ये बी का। अरे भाई इसमें अब कैसे निकालें कैरिंग कॉस्ट? कुछ सामान एक सौ पचास रुपए वाला है, कुछ सामान दो सौ रुपए वाला है, तो क्या करें? एक सौ पचास प्लस दो सौ, थ्री फिफ्टी ले लें कैरिंग कॉस्ट। अगर आपने थ्री फिफ्टी किया तो गलत हो जाएगा, क्योंकि थ्री फिफ्टी एक यूनिट की नहीं, दो यूनिट की कॉस्ट है। थ्री फिफ्टी हमें चाहिए कैरिंग कॉस्ट में, carrying cost per unit per annum, तो ये तो एक यूनिट की कॉस्ट नहीं है। ओके, कोई बात नहीं। तो इस सिचुएशन में क्या किया जाता है, एवरेज प्राइस लिया जाता है। तो एवरेज प्राइस बच्चा कर सकता है one fifty plus two hundred divide by two. एक होता है सिंपल एवरेज, यहां पर सिंपल एवरेज नहीं लगेगा। रीजन, डिवाइडेड बाई टू करने का मतलब है कि ये दोनों इक्वल रेशो में परचेज किए जा रहे हैं, यानी एक यूनिट ए की है और एक यूनिट बी की है, तो एक यूनिट 150 की, एक यूनिट 200 की, तो ऑन एन एवरेज 175 की एक यूनिट हो गई। एवरेज प्राइस निकाल लिया। यहां पर जो यूनिट्स मंगवाई जा रही हैं वो अलग-अलग है। ध्यान से देखिए, ए की कितनी यूनिट परचेज करोगे पूरे साल में, नाइनटीन लाख ट्वेंटी एट, बी की कितनी करोगे, सेवेंटी सेवन लाख फिफ्टी सिक्स, तो इनका रेशो सेम नहीं है। तो ऐसी सिचुएशन में हमें निकालना पड़ता है weighted average price. Weighted average price per unit. तो nineteen lakh twenty eight thousand units आएंगी जो एक सौ पचास रुपए के रेट से आती हैं, plus seventy seven lakh fifty six thousand unit आएंगी जो दो सौ रुपए के रेट से आएंगी, डिवाइडेड बाई टोटल यूनिट्स। तो टोटल कॉस्ट ऊपर आ गई 1928 मल्टीप्लाई बाई 150, 77 56,000 मल्टीप्लाई बाई 200। डिनोमिनेटर में लेनी है हमें टोटल कॉस्ट। वेटेड एवरेज का फॉर्मूला होता है, अ, टोटल यूनिट, वेटेड एवरेज का फॉर्मूला होता है total cost divided by total units. तो अब हमारे यहां पर टोटल यूनिट कितनी है, 1928 प्लस 7756, दोनों को जोड़ देंगे और मैं बता दूं दोनों का जोड़ ninety six lakh eighty four thousand है। ओके, अब यहाँ पर हमारे पास वेटेड एवरेज कॉस्ट जो निकलेगी nineteen twenty eight thousand multiply by one fifty plus seventy seven fifty six thousand multiply by two hundred divided by ninety six lakh eighty four thousand, one ninety point zero four, तो rupees one ninety per unit on an average price आ गया। तो हमारे पास जो स्टॉक आ रहा है उसमें कुछ यूनिट 150 वाली हैं, कुछ यूनिट 200 वाली हैं। एक यूनिट का अगर ऑन एन एवरेज प्राइस निकालें तो एक सौ नब्बे रुपए के आसपास आपका एवरेज प्राइस आ जाएगा। वेटेड एवरेज प्राइस निकालेंगे क्योंकि दोनों की यूनिट का रेशो अलग-अलग है। यहीं पे अभी रुकते हैं, अभी रुक जाइएगा। कुछ बच्चों का ये डाउट आता है कि सर क्वेश्चन ने हमें एक बात बताई थी कि रेशो वन इज टू फोर है, रेशो ए और बी का वन इज टू फोर है, तो वन इज टू फोर रेशो है तो क्या हम ऐसे ले सकते हैं एक सौ पचास into one by five plus one और फोर फाइव हो जाएंगे दोनों मिलकर, कि एक यूनिट अगर ए की आएगी तो चार यूनिट बी की आएंगी, plus two hundred multiply by four by five. क्या हम ऐसे वेटेड एवरेज निकाल सकते हैं? आंसर, ऐसे हम वेटेड एवरेज निकाल सकते थे अगर क्वेश्चन के अंदर ये ओपनिंग स्टॉक्स ना होते। इन ओपनिंग स्टॉक्स ने हमारा रेशो बदल दिया। आप ध्यान से देखिए जरा, 1952 को 4 से मल्टीप्लाई करके देखिए, 1952,000 मल्टीप्लाई बाई 4, 7808 आ गया। तो यहां तो वन इज टू फोर का रेशो था, यहां 1 है तो यहां 4 है, लेकिन ये स्टॉक माइनस होने के बाद में इनका रेशो वन इज टू फोर नहीं है। अब जरा 1928 को मल्टीप्लाई बाई 4 करके देखिए, सेवेंटी सेवन ट्वेल्व थाउजेंड, इसका मतलब रेशो बिगड़ गया। तो क्वेश्चन में क्योंकि ओपनिंग स्टॉक दिया हुआ था इसलिए इनके रेशो बिगड़ चुके हैं, तो वन इज टू फोर के रेशो में भी वेटेड एवरेज नहीं निकाल सकते। वन इज टू फोर का वेटेड एवरेज का मतलब है एक तरीके से 20% ए और 80% बी, यानी 20% ए लगता है, 80% बी लगता है, तो 20 और 80% की प्रोबेबिलिटी के साथ क्वेश्चन सोल्व हो सकता है वेटेड एवरेज में, जो आपने पढ़ा होगा। उतना इन डेप्थ जाने की जरूरत नहीं है, ये तो मैं वो बता रहा हूं जो बच्चों के डाउट आते रहते हैं। तो क्या यहां पर वन इज टू फोर के रेशो से क्वेश्चन हो सकता था? आंसर इज यस, हो सकता था अगर ओपनिंग स्टॉक माइनस होकर रेशो चेंज ना हुआ होता तो। अब आप लोग इसे नोट कर सकते हैं। अब मैं सिंपल बात बताता हूं, बिल्कुल आसान शब्दों में, ये तो मैं ज्यादा गहराई में चला गया थोड़ा। अगर दो मटेरियल आप एक साथ खरीदेंगे तो सिंपली आपको क्या करना होगा, ऑर्डरिंग कॉस्ट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपको सिंपली दोनों मटेरियल की परचेज क्वांटिटी को एक साथ जोड़ लेना है। वो ninety six forty eight thousand आ गया। उसके बाद में आपने प्राइस का वेटेड एवरेज निकाल लेना है। इस पैटर्न को फॉलो करना है, कभी गलती नहीं होगी। वेटेड एवरेज प्राइस आ गया, क्वांटिटी आ गई, इसको नोट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन खत्म है अब।
और इस क्वेश्चन के खत्म होते के साथ आपका ईओक्यू भी पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। फिर हम दूसरे कंसेप्ट पे जाएंगे, लेवल सेटिंग, जो इससे बहुत ज्यादा आसान है। और जैसे ही लेवल सेटिंग वाला कंसेप्ट खत्म होगा, आप समझिए कि मटेरियल चैप्टर दी एंड पे चला जाएगा, फिर मटेरियल में कुछ नहीं बचेगा, फिर जितने भी टॉपिक हैं वो एक या दो लेक्चर के हार्डली हैं। ओके, Costing के अंदर क्या सर इसी तरीके के चैप्टर हैं सारे? बिल्कुल, Costing के अंदर सारे चैप्टर ऐसे ही, कभी मटेरियल सीखेंगे, कभी एम्प्लॉय कॉस्ट सीखेंगे, कभी ओवरहेड सीखेंगे, ऐसे सीखते हैं। बहुत ही ज्यादा आसान है Costing, बहुत सिंपल है, बस आराम से कंसेप्ट को समझना है, जल्दबाजी नहीं करनी, चीजें किस तरह से चल रही हैं वो देखना है, प्रैक्टिस करनी है और चुटकियों में आपकी Costing खत्म हो जाएगी। बहुत बढ़िया और आसान पेपर है और स्कोरिंग बहुत है। ये वो पेपर है जो आपको एग्जेम्पशन तो मतलब हम बात ही नहीं करते Costing के अंदर, एफएम के अंदर, एसएम के अंदर हम एग्जेम्पशन की बात नहीं करते। हमारा वो रहता है कि 80 90 90 प्लस इस तरीके का कुछ स्कोर रहना चाहिए और खूब बच्चों के 90 प्लस आते हैं, खूब बच्चों के। हम बुक पे जो जो कई सारे बच्चों के तो हम जिनकी फोटो वगैरह होती है वो लगा भी देते हैं बुक पे, आप देखोगे भर भर के 90 प्लस, मतलब Costing में, एफएम में, सब में 90 प्लस खूब देखने को मिलेंगे आपको। हाँ जी, अब हम जाते हैं, हमारे पास कंबाइंड ए आ चुका है two multiply by ninety six eighty four. Ordering cost truck वाला कितने लेगा, पंद्रह हजार रुपए। कैरिंग कॉस्ट अब आएगी thirteen percent of one ninety, दोनों की कंबाइंड एवरेज प्राइस का ninety six eighty four thousand multiply by fifteen thousand multiply by two और वन नाइन्टी का thirteen percent twenty four point seven, ये आ गया one lakh eight thousand four hundred fifty two point four nine, तो fifty two units, one lakh eight thousand four hundred fifty two units. ये कंबाइंड ईओक्यू है। तो एक बार में हम one lakh eight thousand four hundred fifty two units मंगवाएंगे, जिसके अंदर ये ट्रक के अंदर आ रहा है सामान, तो ट्रक के अंदर यूनिट आ रही है one lakh eight thousand four hundred fifty two. इसमें ए की भी यूनिट है और बी की भी यूनिट है, दोनों की यूनिट है। अब हमें उन्हें दोनों को भी बताना होगा कि उस ट्रक के अंदर ए और बी दोनों कितने कितने रखे हैं। बड़ा सिंपल है, आपने दोनों की क्वांटिटी कैसे ली है, 1928 और 7756 को जोड़कर, इस तरह से आपने दोनों की टोटल क्वांटिटी ली है। अब वो ये जो ट्रक के अंदर सामान आएगा एक बार में one lakh eight thousand four fifty two, ये भी इसी तरीके इसी रेशो में बट जाएगा, 1928 is to seventy seven fifty six के रेशो में ए और बी के बीच में हम बांट देंगे। तो एक ट्रक में ए और बी कितने होंगे वो भी हमारे पास निकल कर आ जाएगा। ये देखिए one lakh eight thousand four fifty two Ninety six eighty four thousand total quantity मंगवानी है। Ninety six eighty four thousand total quantity मंगवानी है। हम एक बार में one lakh eight thousand four hundred fifty two मंगवाते हैं। टोटल क्वांटिटी में nineteen lakh twenty eight thousand A का है, तो one zero eight four five two में कितना होगा? दूसरा तरीका, one zero eight four five two में ए कितना होगा अगर A nineteen lakh twenty eight thousand total आना है आउट ऑफ ninety six eighty four. Same ऐसे ही बी आना है seventy seven lakh fifty six thousand out of ninety six eighty four. अब आपके पास ए और बी टूट कर आ जाएंगे कि कितना आने वाले हैं। Divide by ninety six eighty four thousand multiply by nineteen twenty eight, ये आ गया twenty one thousand five hundred ninety two units. मैं राउंड ऑफ लिख रहा हूं यूनिट्स, आप पॉइंट्स में भी लिख सकते हैं। Eighty six thousand eight sixty units. Okay बच्चों, ईओक्यू का काम खत्म, इसे नोट कर लीजिए। फिर हम यहां तक बात करेंगे कि हमने ईओक्यू किस किस तरीके के क्वेश्चंस टोटल देखे। ठीक है, देखो ईओक्यू के एक तो आता है सिंपल क्वेश्चन, आपसे ईओक्यू पूछेगा under root two A O divide by C. दूसरा क्वेश्चन ईओक्यू में आता है कि भाई अगर हम ईओक्यू की जगह कुछ और फॉलो कर रहे हैं तो एक्स्ट्रा कॉस्ट कितनी लग रही है या हम कितना पैसा ईओक्यू फॉलो करके बचा सकते हैं। तो ईओक्यू और जो दूसरा आरओक्यू है, आप दोनों के बीच में ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट का टोटल करके दोनों को कंपेयर कर लीजिए, जो भी डिफरेंस आएगा एक्स्ट्रा कॉस्ट आ जाएगा। एक क्वेश्चन आते हैं डिस्काउंट, सामने वाला आपको खुद डिस्काउंट बताएगा कि हम चार परसेंट पाँच परसेंट डिस्काउंट दे रहे हैं, तो उसमें परचेज कॉस्ट भी लेनी है, ऑर्डरिंग कॉस्ट भी लेनी है, कैरिंग भी लेनी है। कैरिंग कॉस्ट में सी बदल जाएगा, परचेज कॉस्ट में भी प्राइस बदला हुआ होगा। अगर डिस्काउंट वाला ओवरऑल खर्चा सस्ता बैठ रहा है तो एक्सेप्ट, वरना रिजेक्ट हो जाएगा। फिर हमने उसके बाद में देखा कि डिस्काउंट हमसे ही पूछी जा रही है कि कितने परसेंट डिस्काउंट लें, जो आज हमने क्वेश्चन किए। उस सिचुएशन के अंदर हम जैसे एक्स्ट्रा कॉस्ट निकालते थे, ऑर्डरिंग और कैरिंग को कंपेयर करेंगे, जो एक्स्ट्रा कॉस्ट होगी वो उतनी हमें डिस्काउंट चाहिए। परसेंटेज में मांगेगा तो परसेंटेज में बता देंगे। फिर हमने देखा कि दो मटेरियल को अगर अलग-अलग ऑर्डर देना है तो क्वेश्चन में कुछ भी नहीं करना होता, सिंपली आ जाता है। लेकिन दो मटेरियल अगर एक साथ कंबाइंड ऑर्डर प्लेस किया जाए तो हमें दोनों मटेरियल की टोटल परचेज क्वांटिटी को जोड़ लेना है और दोनों मटेरियल का एवरेज प्राइस लेके कैरिंग कॉस्ट निकालनी है। फिर सेम वेटेड एवरेज जिस रेशो में लिया था उसी रेशो में दोनों को स्प्लिट कर देंगे। ये हमारे पास ईओक्यू का काम खत्म। ये सारे क्वेश्चन ईओक्यू के यहां तक आप देख लेना। अब आप लोग को निकालना है कंसेप्ट का रजिस्टर, जो हम सेकंड चीज पढ़ने वाले हैं, that is stock levels.
आ जाइए, ये काम हमारा खत्म। ये जितना भी कंसेप्ट था हमारा ईओक्यू का वो पूरा खत्म हो गया। तो अगर हम देखें तो मटेरियल में अभी तक हमने ईओक्यू ही किया है, और ईओक्यू करने के बाद में ये देखिए topics to be covered, ROQ EOQ, ये हमारा हो गया, वेरियस स्टॉक लेवल्स के अंदर था। इसके बाद में अदर लेवल है, तो अब हम अदर स्टॉक लेवल्स देखने वाले हैं। जैसे ही अदर स्टॉक लेवल्स होंगे, बहुत सिंपल है, अदर स्टॉक लेवल बच्चों का काम है अब, तो 85% कवरेज आपकी हो जाएगी। उसके बाद में जितने भी बचे हुए हैं ये एक दो लेक्चर का काम है, सारे टॉपिक्स खत्म हो जाएंगे और इनमें कुछ है भी नहीं है, बहुत ही ज्यादा आसान है। तो अब हम लोग जा रहे हैं अदर्स लेवल की तरफ। सबसे पहले हमने ईओक्यू किया था, अब हम जा रहे हैं दूसरा stock levels, very very important. हमारे पास ईओक्यू और स्टॉक लेवल्स, यही दो चीजें हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। स्टॉक लेवल्स के अंदर हम लोगों को जो पढ़ने होते हैं वो कौन-कौन से स्टॉक लेवल होते हैं। सबसे पहला है ROQ and EOQ, ये स्टॉक लेवल है। ईओक्यू वो स्टॉक क्वांटिटी है जो हमें प्लेस करनी चाहिए एक बार में, जिससे कि हमारी कॉस्ट कम से कम हो। ये हम कवर कर चुके हैं। तो बेसिकली स्टॉक लेवल का ही पहला part ROQ and EOQ था, उसके अलावा के अदर लेवल्स थे। अदर लेवल्स में क्या-क्या आने वाला है अब हमारे पास? अदर लेवल में आपके पास आएगा reorder level, ROL short में लिख सकते हैं हम इसको, और रीऑर्डर पॉइंट बोला जाता है इसको। C minimum stock level, D maximum stock level, E average stock level, F danger stock level, G buffer stock level. ये जो मिनिमम स्टॉक लेवल है, इसी के साथ मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा भी बताऊंगा जो स्टडी मॉड्यूल में कंसेप्ट में नहीं दिया हुआ लेकिन न्यूमेरिकल्स में दिया हुआ है। तो अगर आप स्टडी मॉड्यूल के अंदर कंसेप्ट्स में जाएंगे तो आपको R O Q E O Q मिलेगा, reorder level, minimum stock, maximum, average, danger stock, buffer stock मिलेगा। लेकिन एक चीज आएगी सेफ्टी स्टॉक लेवल जो कंसेप्ट में नहीं मिलेगा, तो इसका कंसेप्ट मैं आपको एक्स्ट्रा करवाऊंगा अपने पास से। सेफ्टी स्टॉक लेवल, और इसको आइडियल स्टॉक लेवल भी बोलते हैं, आइडियल स्टॉक लेवल, ठीक है। तो हम R O Q and E O Q कर चुके हैं। अब हमें बाकी के stock levels one by one पढ़ने हैं। ये बहुत ही सिंपल है, बहुत ज़्यादा आसान। ये जो स्टॉक लेवल्स हैं, पानी पीते रहा करिए आराम से। अच्छा, एक चीज़ मैं और बताता हूँ आपको, जैसे बच्चे क्लास में पढ़ाई करते हैं ना, अ, तो आप जैसे कई बच्चे क्या करते हैं, बेड पे लेट के ऐसे किताब पढ़ते हैं या ऐसे झुक के ऐसे पढ़ाई करते हैं। तो ये हमारे ना अलग-अलग पोज होते हैं। तो जो भी आप जिस भी पोजीशन में बैठ के पढ़ रहे हो, जो भी पोस्चर आपने फॉलो कर रखा है, उससे आपकी बॉडी पे लॉन्ग टर्म बहुत इफेक्ट पड़ता है। आप लोगों ने सुना भी होगा कि जो आईटी प्रोफेशनल है वो क्या करते हैं, पूरे दिन बैठे हुए और कंप्यूटर पे और अपना लगे रहते हैं। तो 35, 36, 37 इन एज के अंदर उनको रिटायरमेंट लेना पड़ जाता है, क्योंकि वो उससे ज़्यादा फिर काम ही नहीं कर पाते। तो आपका पोस्चर पढ़ाई करते टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट है। पढ़ाई करते टाइम पे पूरी कोशिश ये रखिए कि कमर भी सीधी रहे और आराम से अपना पढ़ाई करें। नोट भी कर रहे हैं तो नोट करते हुए आप झुक रहे हो, ठीक है। देखो, एक तो ये झुकना, ये ऐसे, और एक यूँ कंधे यूँ करके झुकना, दोनों में फर्क है। तो आप अगर कंधे ऐसे करके झुक रहे हो, कई सारे बच्चे तो ऐसे पढ़ते हैं, पूरी बुक बिल्कुल आँखें बुक के आप ऐसे बिल्कुल बुक के अंदर घुस जाएँगे, पता नहीं समझ में नहीं आता कैसे पढ़ते हैं। तो आप लोग अपना जो पोस्चर है ऐसे मत झुकिए बिल्कुल भी, आराम से ऐसे बैठिए। आप ऐसे हैं, ये नहीं कि आपके कंधे ऐसे पूरे जा रहे हैं, कमर पूरी कोशिश करिए सीधी रखनी है, बिल्कुल सीधी तो रहेगी नहीं ऑब्वियसली, तो जितनी कम से कम जितनी जरूरत हो उतनी मुड़े और बिल्कुल सीधे पोस्चर में बैठ के पढ़ाई करिए। बैठ के पढ़ना बहुत अच्छा है। कई सारे बच्चे अपना ऐसे करते हैं, टेबल लगा लेते हैं पढ़ने वाली, उस पर लैपटॉप रख लेते हैं, बेड पे पीछे ऐसे अपना, अ, पिलो वगैरह सेट कर लेते हैं, पैर सीधे उनके निकल जाते हैं टेबल के नीचे से और फिर आराम से पढ़ते रहते हैं। वो पोस्चर भी ठीक है, वो पढ़ने के लिए लॉन्ग मतलब पढ़ाई करने के लिए वो भी कंफर्टेबल रहता है, वरना सिटिंग करके पढ़िए सबसे बढ़िया है। तो पोस्चर का ध्यान रखिए, बहुत जरूरी है। हाँ जी, इससे आपको थकान भी कम होगी और लॉन्ग टर्म की सिटिंग आपकी बनेगी और किसी तरीके की आपको दिक्कत नहीं होगी फिजिकली। जी, तो हम लोग आते हैं आर ओ एल पर। <clears throat> Few relevant concepts for stock levels. Stock level समझने से पहले हमें कुछ कंसेप्ट समझने होंगे। एक है हमारे पास फर्स्ट कंजम्पशन रेट और usage rate, U S A G E, ये जी है, U S A G, usage rate of raw material.
देखिए, कंजम्पशन रेट या usage rate of raw material. Consumption कहाँ पर होती है रॉ मटेरियल की? ऑब्वियसली फैक्ट्री के अंदर। रॉ मटेरियल खरीदा कहाँ से जाता है? सप्लायर से। तो हमारे पास जो फैक्ट्री है जहाँ पर फिनिश्ड गुड्स बन रहा है वो रॉ मटेरियल की हेल्प से बनता है। और सच्चाई ये है, रॉ मटेरियल को कन्वर्ट करना ही और उसको बेटर करना फिनिश्ड गुड्स कहलाता है। अगर मैंने प्लास्टिक को एक शेप दे दी तो वो कैलकुलेटर की फॉर्म में आ गया। तो रॉ मटेरियल को हम कन्वर्ट करते हैं एम्प्लॉय कॉस्ट की हेल्प से, जो ह्यूमन बीइंग है, दूसरा मशीनों की हेल्प से जो ओवरहेड्स के अंदर आ जाता है या एक्सपेंसेस के अंदर आ जाता है। तो हमारे पास यहाँ पर है स्टोर, ठीक है जी, ये हमारा स्टोर है, ये हमारी फैक्ट्री है। ओके, फैक्ट्री के पास आता है कि आपको प्रोडक्शन करना है, प्रोडक्शन के टारगेट होते हैं। तो फैक्ट्री से जो सामान बाहर जाता है वो होता है production of finished goods with the help of raw material, employees, labour and other expenses. हमारे तीन एलिमेंट हैं, रॉ मटेरियल, एम्प्लॉय कॉस्ट और अदर एक्सपेंसेस। तो फैक्ट्री रॉ मटेरियल को लेती है, उसके ऊपर एम्प्लॉय काम करते हैं, एम्प्लॉय उस मटेरियल को जब मशीनों पर रखते हैं तो मशीनों का डेप्रिसिएशन लगता है, वो अदर एक्सपेंस में आता है, मशीनों का इंश्योरेंस, जिस बिल्डिंग के अंदर काम कर रहे हैं उसके रेंटल वगैरह, वो सब अदर एक्सपेंसेस में। तो इस तरह से एक फिनिश गुड्स बनके तैयार होता है। हमारा फोकस है अभी मटेरियल। तो ये जो फैक्ट्री प्रोडक्शन करती है फिनिश गुड्स का, फिनिश गुड्स का प्रोडक्शन डिमांड सप्लाई के हिसाब से, सीजन और ऑफ सीजन के हिसाब से कम या ज्यादा हो सकता है। अब आप सोच के देखिए, जो हमारे पास प्रोडक्शन हो रहा है, प्रोडक्शन वो सीजन में बताइए कैसा होगा, ड्यूरिंग द सीजन। सीजन में हमारा प्रोडक्शन होगा हाई, ज्यादा यूनिट्स बनाओगे। During off season, off season में आप लोग क्या करेंगे, प्रोडक्शन का रेट कम हो जाएगा, कम यूनिट बनाओगे। और एक अगर मैं बात करूं तो मीडियम, तो एवरेज पीरियड अगर हो आपके पास, ना ज़्यादा सीजन है ना ऑफ सीजन है, नॉर्मल चल रहा है सब कुछ, तो प्रोडक्शन भी आपका मीडियम या एवरेज होगा। अब हम लोग बात करते हैं कि भाई ये season, off season, average period, production किस तरह से लिंक है। जैसे कोई भी एक एग्जांपल ले लो, कोल्ड ड्रिंक की बात करते हैं हम लोग। एक कंपनी ले लेते हैं कोक। कोक एक कंपनी है, वो कोल्ड ड्रिंक बनाती है। सोच के देखिए, गर, सड़ी गर्मी पड़ रही है, बहुत गर्मियां हैं, ऐसे में कोक का कैसा सीजन है, कोल्ड ड्रिंक का कैसा सीजन है, हाई सीजन है, तो वहां पर प्रोडक्शन ज्यादा होगा। अच्छा, कड़ाके की ठंड पड़ रही है, लोग घर में खड़ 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 कांप रहे हैं, अब ऐसे में वो कोल्ड ड्रिंक पियेंगे कि चाय पियेंगे? कोल्ड ड्रिंक थोड़ी पियेंगे, तो कोल्ड ड्रिंक का लो सीजन है। और अदरवाइज पूरे साल कोल्ड ड्रिंक नॉर्मली बिकती रहेगी, तो मीडियम सीजन है। तो जब किसी प्रोडक्ट का सीजन आता है तब प्रोडक्शन ज्यादा करना पड़ता है। प्रोडक्शन से अब लिंक होता है रॉ मटेरियल। अब बताइए, फैक्ट्री उस समय पर यहां से स्टोर से रॉ मटेरियल इशू किया जाता है, issue to factory. Raw material issue होता है फैक्ट्री में स्टोर से, ठीक है। फैक्ट्री के अंदर ये होता है कंज्यूम, रॉ मटेरियल कंजम्पशन, तो इसको हम बोलते हैं रॉ मटेरियल कंजम्पशन या फिर रॉ मटेरियल यूसेज रेट। अब बताइए इसके भी रेट कैसे निकलेंगे? तो इसकी कंजम्पशन रेट या फिर यूसेज रेट भी बिल्कुल सिमिलर रहेगा प्रोडक्शन के। हमें प्रोडक्शन से मतलब नहीं है, हमें कंजम्पशन से मतलब है। यहां पर बात कंजम्पशन की होगी क्योंकि रॉ मटेरियल से हम, हमें मतलब है। इस समय हमें फिनिश गुड से कोई मतलब नहीं है, हमारा पूरा फोकस रॉ मटेरियल है, चैप्टर का नाम ही मटेरियल है। लेकिन अगर मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि आगे क्या हो रहा है, रॉ मटेरियल जा कहां पर रहा है, क्यों कभी रॉ मटेरियल ज्यादा जाएगा कभी कम जाएगा, उसके लिए मुझे फिनिश गुड्स आपको समझाना जरूरी है, ठीक है। अब रॉ मटेरियल का कंजम्पशन रेट भी बताइए क्या रहता होगा, हाई, तो उसे हम कहते हैं मैक्सिमम। तो बताइए रॉ मटेरियल का कंजम्पशन रेट मैक्सिमम कब होता होगा? जब फैक्ट्री में प्रोडक्शन हाई चल रहा होगा। मिनिमम कंजम्पशन कब होगी? मिनिमम कंजम्पशन रॉ मटेरियल की तब होगी जब प्रोडक्शन मिनिमम होगा, और अदरवाइज एवरेज या हम इसको बोलते हैं नॉर्मल, नॉर्मल कंजम्पशन रेट रहेगा। जैसे कि मान लेते हैं, रेड पेन से लिख रहा हूं, अभी लिखना मत आप लोग।
जैसे मान लो कि सीजन में वन थाउजेंड यूनिट हम रोज बनाएंगे डेली, यहां पर सिक्स हंड्रेड और ऑफ सीजन में, बिल्कुल ऑफ सीजन में चार सौ, ऐसी मैंने फिगर ले ली है कि भाई ज्यादा से ज्यादा एक हज़ार, कम से कम चार सौ, ऑन एन एवरेज इसको मैं कहूं तो सेवन हंड्रेड लेना चाहिए, सिक्स हंड्रेड लिख दिया है मैंने, लो सेवन हंड्रेड कर देता हूं जिससे आपको कंफ्यूजन नहीं रहेगा। तो maximum thousand, minimum four hundred, fourteen hundred average, fourteen hundred divide by two average आ गया सेवन हंड्रेड, ये ऐसे लिख दिया। अब मान लीजिए फिनिश्ड गुड्स बनाने में रॉ मटेरियल की चार यूनिट लगती हैं, रॉ मटेरियल की चार यूनिट लगेंगी एक फिनिश्ड गुड्स बनाने में। तो बताइए जब सीजन चल रहा होगा, खूब प्रोडक्शन हो रहा होगा, तो रॉ मटेरियल डेली बेसिस पे कितना चाहिए? चार हजार यूनिट रॉ मटेरियल की चाहिए। वन थाउजेंड फिनिश गुड्स की बनानी है तो रॉ मटेरियल की फोर थाउजेंड। अच्छा, जब बिल्कुल ऑफ सीजन है तो सिक्सटीन हंड्रेड यूनिट्स, और जब नॉर्मल चल रहा है तो ट्वेंटी एट हंड्रेड यूनिट्स। इस तरीके से मिनिमम, मैक्सिमम और एवरेज कंजम्पशन रेट आपके चलेंगे। तो यहां पर आप लोग अब इसको नोट कर सकते हैं। तो कंजम्पशन रेट या यूसेज रेट का मतलब है कि स्टोर से जो फैक्ट्री में मटेरियल जाता है, कभी वो ज्यादा स्पीड से जाता है, कभी कम स्पीड से जाता है, कभी ज्यादा मटेरियल की जरूरत होती है, कभी कम मटेरियल की जरूरत होती है। तो ज्यादा मटेरियल की जरूरत होगी तो हम उसे बोलेंगे मैक्सिमम कंजम्पशन, कम मटेरियल की जरूरत होगी तो उसे बोलेंगे मिनिमम कंजम्पशन, और अगर आपका एवरेज चल रहा है तो नॉर्मल कंजम्पशन रेट उसको बोला जाएगा। इसे आप लोग नोट कर लीजिए, बहुत ही सिंपल है, बहुत आसान। कंजम्पशन रेट या फिर usage rate of raw material. हम्म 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 का सफर है ये कैसा सफर, कोई समझा नहीं, कोई जाना नहीं। ठीक है, अब जरा देखिए, साथ में लिखेंगे एग्जाम्पल वन। क्वेश्चन आपको क्या करेगा, क्वेश्चन आपको दे देगा ऐसे मैक्सिमम, ऐसे लिखता हूं, कंजम्पशन रेट maximum 500 units. जो कंजम्पशन रेट होता है वो क्वेश्चन खुद बताएगा, वो डेली बेसिस का बता रहा है कि पर डे इतना है, पर वीक इतना है, पर मंथ इतना है। तो इसलिए मैं अभी इसके सामने कुछ नहीं लिख रहा, मैं मानकर चल रहा हूं ये हमेशा डेली बता रहे हैं कि डेली इतनी कंजम्पशन होगी, ठीक है। Minimum consumption 300 units. Question आपसे कहेगा calculate average consumption rate. Solution, average consumption rate equals to maximum plus minimum divided by 2। भाई मैक्सिमम कितना है 500, मिनिमम कितना है 300, तो ऑन एन एवरेज कितना आ जाएगा 500 प्लस 300 डिवाइड बाई 2, 400 यूनिट्स। बिल्कुल सिंपल, बिल्कुल आसान, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बिल्कुल सिंपल है। ओके, क्या सर ये तो बहुत ज्यादा आसान लग रहा है, मैंने आप लोगों को बताया ही है, स्टॉक लेवल ईओक्यू से बहुत आसान है और उसके बाद के सारे टॉपिक्स तो बिल्कुल बच्चों वाले हैं। और ये मटेरियल चैप्टर आसान नहीं है, पूरी Costing ऐसे ही है, बिल्कुल सिंपल, बस आराम से समझ समझ के चलना है, चुटकियों पर आपकी उंगलियों पर सेट होगी। मतलब क्वेश्चन आप देख के सीधे आंसर बता दोगे कि जी ये होगा जिसका answer. Example 2, consumption rate maximum 800, average 650, calculate minimum consumption rate. Okay, solution बताइए, average consumption rate, average consumption rate आपके पास 650 दिया हुआ है, जिसका फॉर्मूला होता है maximum plus minimum divided by 2। Average आपको मालूम है 650 यूनिट्स क्वेश्चन ने बोला है। ओके, मैक्सिमम कितना है? 800 यूनिट्स, मिनिमम पता नहीं, डिवाइडेड बाई 2। अब बताइए 2 सामने जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा और 800 सामने आकर माइनस हो जाएगा। 650 मल्टीप्लाई बाई 2, 1300 units equals to 800 units plus minimum rate, और मिनिमम कंजम्पशन रेट आपके पास हो गया 500 यूनिट्स। 800 सामने जाकर माइनस हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल, एकदम बच्चों वाला खेल चल रहा है ये, बिल्कुल बच्चों वाला, फिफ्थ क्लास का बच्चा भी कर सकता है इसको। ठीक है जी, एग्जाम्पल नंबर 3। अब क्वेश्चन आपको क्या करेगा, ये सिंपल एवरेज वाले थे जिसमें मैक्सिमम मिनिमम दे दिया, मैक्सिमम एवरेज दे दिया। क्वेश्चन इसके अलावा आपको दे सकता है पूरे साल का डेटा कि पूरे साल कितनी कितनी कंजम्पशन हुई। तो जैसे यहां पर दे देगा यूनिट्स कंज्यूम्ड और डेज। अब जरा देखिए, यूनिट्स कंज्यूम्ड क्वेश्चन ने कह दिया कि 400 यूनिट्स कंज्यूम हुई हैं साल में 100 दिन, 600 यूनिट्स कंज्यूम हुई हैं साल में 70 डेज, 800 यूनिट्स कंज्यूम हुई हैं साल में 50 दिन, और 1000 यूनिट कंज्यूम हुई हैं साल में 100 दिन, और 1100 यूनिट्स कंज्यूम हुई हैं साल में 100 प्लस 70 प्लस 50 प्लस 100, 45 डेज। ओके, टोटल कितने डेज हो गए? 365। पूरे साल में इतनी इतनी यूनिट कंज्यूम हुई है। Calculate maximum, minimum and average rate of consumption. Solution. तो अब हमारे पास क्वेश्चन ने कई सारी यूनिट दी हैं कि इतनी लगी इतने दिन, इतनी लगी इतने दिन। ऊपर क्या था, मैक्सिमम मिनिमम दे दिया, एवरेज निकाल दो, मैक्सिमम एवरेज दे दिया, मिनिमम निकाल दो।
मिनिमम और एवरेज दे देगा, मैक्सिमम निकाल दो, वो खेल तो आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, ये जितना भी कुछ चल रहा है इसमें सिर्फ आपको ये पहले दो एग्जाम्पल ही क्वेश्चंस के अंदर मिलेंगे, एग्जाम्पल वन और एग्जाम्पल टू। कंजम्पशन रेट के लिए सिर्फ आपको ये दो एग्जाम्पल मिलेंगे। जो एग्जाम्पल थ्री है और अभी एक एग्जाम्पल फोर करवाऊंगा वो नहीं मिलेंगे, लेकिन कंसेप्ट में ये चीज पता होनी चाहिए कि ऐसे कैलकुलेशन होती है। तो बड़ा सिंपल है, देखो मैक्सिमम कंजम्पशन पूरे साल में देखो मैक्सिमम कंजम्पशन कभी भी कितनी हुई है, सिंपली बता दूं मैं, 1100 यूनिट्स मैक्सिमम कंजम्पशन है। ज्यादा से ज्यादा 1100 यूनिट कंज्यूम हो सकती हैं किसी भी दिन। अब आप मिनिमम कंजम्पशन बताओ ढूंढ के, मिनिमम कंजम्पशन, मिनिमम कंजम्पशन 400 यूनिट्स है। ओके, 400 यूनिट कम से कम कंज्यूम हुई है। एवरेज कंजम्पशन, अब अगर आपने 1100 प्लस 400 डिवाइडेड बाई 2 इक्वल्स टू 750 यूनिट्स निकाला तो ये गलत है, ऐसे ही लिखिएगा बिल्कुल। अब ये ऐसे नहीं निकल सकता। अब हमें पूरे साल का एक एक दिन का पता है कि 100 दिन 400 यूनिट कंज्यूम हुई है, 70 दिन इतनी, 50 दिन इतनी, 100 दिन इतनी, 45 डेज इतनी, 365 डेज का हमारे पास पूरा डेटा है। तो अब हम इस तरह से इसे कैलकुलेट नहीं कर सकते। तो फिर सर कैसे कैलकुलेट करेंगे? बहुत सिंपल है। अब आपको पूरे साल की कंजम्पशन निकालनी पड़ेगी कि पूरे साल कितना कंज्यूम हुआ। वो कैसे निकालेंगे? 400 यूनिट कंज्यूम हुई हैं 100 दिन, यूनिट कंज्यूम्ड यहां पर लिख भी देता हूं पर डे, एक दिन की बता रहा हूं ये। तो 400 यूनिट रोजाना जा रही हैं, 100 दिन तक गई हैं, तो 400 यूनिट मल्टीप्लाई बाई 100, तो पहले 100 दिन की टोटल कंजम्पशन आ जाएगी 600 इंटू 70, इस तरह से। तो हम यहां पर क्या करेंगे, टोटल एनुअल कंजम्पशन, पूरे साल की कंजम्पशन कितनी है, टोटल एनुअल कंजम्पशन 400 यूनिट 100 दिन प्लस 600 यूनिट 70 days plus 800 units 50 days plus 1000 unit 100 days plus 1100 units 45 days। तो 400 यूनिट 100 दिन तक गई 40,000, 600 यूनिट 70 डेज गई, 800 यूनिट 50 डेज गई, 1000 यूनिट 100 डेज गई और 1100 यूनिट 45 डेज गई। तो two lakh seventy one thousand five hundred units पूरे साल में कंज्यूम हुई हैं, पूरे साल की कंजम्पशन है। तो एवरेज कंजम्पशन पर डे अगर मैं निकालूं तो मेरे पास आएगा two seventy one five hundred, three sixty five days में कंज्यूम हुई है तो ऑन एन एवरेज कितना, seven forty three point eight three. तो सेवन फोर्टी थ्री को सेवन फोर्टी फोर यूनिट्स कर देता हूं राउंड ऑफ, तो इस तरह से निकलेगा। तो इस तरीके का क्वेश्चन नहीं है कोई भी स्टडी मॉड्यूल में, आरटीपी में, कभी एग्जाम में नहीं आया, पर ये कितना बेसिक पॉइंट है। क्या एग्जामिनर आपको ऐसे नहीं दे सकता कि इतने दिन इतना लगा, इतने दिन इतना लगा? बिल्कुल दे सकता है, कभी ना कभी जरूर आएगा। और अभी तक जो दिया जा रहा है वो क्या दिया जा रहा है, सिंपली मैक्सिमम मिनिमम और मैक्सिमम एवरेज ऐसे कुछ दे देता है और उसके बाद में आपको कैलकुलेशन करनी होती है। ठीक है जी, तो एक तो हमारे पास ये आ गया यूनिट्स कंज्यूम पर डे वाला कि आपको दे दिया। अब तो पूरे साल का निकाल लो और उसको डिवाइड बाई 365 कर दो, फिर सिंपल एवरेज से नहीं होगा। नोट कर लीजिए इसको। एक क्वेश्चन के अंदर प्रोबेबिलिटी दी जा सकती है। प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी के केस में आपके पास क्या आएगा, कंजम्पशन पर डे, और यहां पर दे दी प्रोबेबिलिटी 400 यूनिट्स, 400 नहीं, पिछले में ही 400 लिया था, 150 यूनिट्स, 150 यूनिट्स आपके पास आ गई, और ले लेते हैं 200, 350, तीन ले लेते हैं। 150 यूनिट्स कंज्यूम होंगी, इसकी प्रोबेबिलिटी है 0.3, इसको 30% भी बोल सकते हैं आप। 200 की प्रोबेबिलिटी है 0.4 और 350 की प्रोबेबिलिटी है 0.3, टोटल प्रोबेबिलिटी 1.0 या 100%। तो इसको आप 30% भी बोलते हैं कई बार, परसेंटेज में बात की जाए तो 40% और 30%। तो 30% टाइम 150 यूनिट यूज हुई है, 40% टाइम 200 यूनिट और three hundred, uh, three, thirty percent time 350 unit use हुई है पूरे साल में। Okay, calculate maximum, minimum and average consumption. Solution, maximum 350 है, मिनिमम 150 है, सिंपल है बिल्कुल। मैक्सिमम कंजम्पशन 350 यूनिट्स पर डे है। Okay, minimum consumption, minimum consumption आपके पास 150 यूनिट्स पर डे है। अब एवरेज कैसे निकालूं? 350 प्लस 150 डिवाइडेड बाई 2, ना ऐसे नहीं निकलेगा। एवरेज कंजम्पशन 150 मल्टीप्लाई बाई उसकी प्रोबेबिलिटी प्लस 200 मल्टीप्लाई बाई उसकी प्रोबेबिलिटी प्लस 350 मल्टीप्लाई बाई इसकी प्रोबेबिलिटी। तो एग्जाम्पल 3 और 4 जो मैंने करवाए कभी पूछे नहीं गए, पर अगर आता है तो इस तरीके से होगा और सिंपल है बिल्कुल। 230 यूनिट्स ऑन एन एवरेज आ गया पर डे। तो इससे हमें सीखने के लिए क्या मिलता है? इससे हमें सीखने के लिए ये मिलता है कि जरूरी नहीं है हमेशा maximum plus minimum divide by 2 ही करें। कई बार क्वेश्चन के अंदर बच्चों के मन में कुछ कंफ्यूजन आते हैं, वो कंफ्यूजन क्या आता है वो बताता हूं। जैसे क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन ने आपको डेटा दिया। अब क्वेश्चन ने क्या डेटा दिया आपको, ये लिखना नहीं है आपको। क्वेश्चन ने कहा मैक्सिमम कंजम्पशन 500 है, मिनिमम कंजम्पशन 100 है। अब बताइए एवरेज क्या होनी चाहिए, मुझे आप लोग बताओ एवरेज क्या होना चाहिए। मैक्सिमम 500 है, मिनिमम 100 है, तो एवरेज क्या होना चाहिए? 300, 500 प्लस 100 डिवाइड बाई 2। अब एग्जामिनर ने यहां पर लिख दिया 350। अब बच्चा कहता है सर ये क्वेश्चन गलत है। कैसे गलत है? वो कहता है सर देखो मैक्सिमम 500 है, मिनिमम 100 है, तो एवरेज 350 कैसे हो सकता है? तो गलत नहीं है, हो सकता है एग्जामिनर ने प्रोबेबिलिटी से निकाला हो, हो सकता है एग्जामिनर ने यूनिट्स कंज्यूम पर डे और डेज लेकर पूरे साल की कैलकुलेशन की हो। तो आपको कुछ क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जिसके अंदर एवरेज मैच नहीं करेगा, तो आपको समझ जाना है कि अगर एवरेज मैच नहीं कर रहा तो वो वेटेड एवरेज से या प्रोबेबिलिटी से निकाला गया होगा। तो यहां पर हम एक नोट डालते हैं इसके लिए, note if average consumption rate is not equals to minimum plus maximum divide by 2, it means average consumption is calculated either on the basis of probability or weighted average consumption per day. तो आपको कुछ क्वेश्चंस ऐसे मिलेंगे स्टडी मॉड्यूल में, पास्ट ईयर क्वेश्चंस में, जहाँ पर आपकी average consumption maximum minimum divide by two match नहीं करेगी। अब मुझे बताइए इसका जिस्ट क्या निकल कर आया? इसका जिस्ट ये निकल कर आया, लिखिएगा इन शॉर्ट, अगर एवरेज कंजम्पशन मैच ना हो minimum plus maximum divide by two के, अगर एवरेज कंजम्पशन मैच ना हो maximum plus minimum divide by two के, देन दिमाग नहीं लगाना, सीधे मान लेना है कि एग्जामिनर की क्वेश्चन जो कह रहा है सही है। तो अगर आपकी एवरेज कंजम्पशन मैच नहीं होगी क्वेश्चन में, तो भैया जो क्वेश्चन कह रहा है वो मान लो, बात खत्म। इसका मतलब एग्जामिनर ने, क्वेश्चन ड्राफ्ट करने वाले ने खुद ही निकाला हुआ है। और इसके लिए शॉर्ट में कहा जाता है कि कभी भी क्वेश्चन में कोई डेटा दिया हुआ है तो क्वेश्चन भगवान है, जैसे भगवान कहेंगे वैसे हम मानेंगे, प्रभु आप जैसे कहोगे वैसे किया जाएगा। मैं आपको क्वेश्चन भी दिखाऊँगा। ये बच्चों के डाउट होते हैं, वो डाउट हमारे को कवर करने जरूरी है, एक एक पॉइंट कि भाई कहाँ पर क्या गड़बड़ी हो सकती है। ठीक है, example five, last example usage rate का, कंजम्पशन रेट का। अब कई बार क्वेश्चन क्या करता है, आपको बोल देगा मैक्सिमम कंजम्पशन 500 यूनिट्स, ठीक है। मैक्सिमम कंजम्पशन 500 यूनिट बोल दी। उसके बाद में आपसे कह देगा difference between minimum and minimum and average consumption is 100 units. Maximum consumption 500 है और मिनिमम और एवरेज कंजम्पशन के बीच में 100 यूनिट का फर्क है। Calculate minimum and average consumption. Okay, solution. अब हम क्या करेंगे, एवरेज कंजम्पशन और मिनिमम कंजम्पशन के बीच का गैप। आपको हमेशा ध्यान रखना है कि मैक्सिमम कंजम्पशन यानी सबसे ज्यादा, मिनिमम यानी सबसे कम, और बीच में आपके पास आ जाती है एवरेज, यानी मिनिमम कंजम्पशन एवरेज से छोटी होती है और मैक्सिमम एवरेज से ज्यादा होती है। तो ये है 500 यूनिट्स। ओके, एवरेज और मिनिमम के बीच में गैप 100 यूनिट्स का है, ठीक है। मैं आपको बता दूं, अगर एवरेज और मिनिमम के बीच में 100 यूनिट्स का गैप है तो एवरेज और मैक्सिमम के बीच में भी 100 यूनिट का गैप होगा, क्योंकि एवरेज का मतलब है दोनों के बिल्कुल बीच में। तो अगर मिनिमम से एवरेज 100 यूनिट है तो एवरेज से मैक्सिमम भी 100 यूनिट होगा। तो अगर मैं बोलूं, रेड पेन से लिख रहा हूं, आप लोग को नहीं लिख रहा, अगर मैं बोलूं तो यहां भी गैप कितना होगा, 100 यूनिट्स। अब आप बता सकते हैं कि अगर मैक्सिमम 500 है तो एवरेज कितना होगा, 400, और मिनिमम कितना होगा, 300। 100 100 यूनिट का गैप पड़ता चला जाएगा। अब आप चेक भी कर सकते हैं, 500 प्लस 300 डिवाइड बाई 2, तो ये आपके पास 400 आ गया, एवरेज आ गया, ठीक है। अब ये तो एक अंडरस्टैंडिंग वाली बात हो गई। हम इसको प्रेजेंट कैसे करेंगे, ये मैंने सिर्फ इसलिए आपको यहाँ पर बनवाया है कि आपको चीज़ समझ में आए कि ओके ये इस तरह से चल रहा है, ठीक है। प्रेजेंट करने का तरीका है, सबसे पहले हम एवरेज और मिनिमम का गैप लिख लेंगे। Average minus minimum equals to 100 units. Question ने बोला है कि एवरेज और मिनिमम का जो डिफरेंस है वो 100 यूनिट है और मिनिमम एवरेज से छोटा होगा, ठीक है।
Average equals to minimum plus 100 units. ये हमारे पास एक इक्वेशन बन गई। ओके, ठीक है। अब मुझे बताइए एवरेज का फॉर्मूला क्या होता है? Average consumption equals to maximum consumption minimum consumption divided by 2। Average consumption की जगह पर, एवरेज कंजम्पशन की जगह पर क्या मैं मिनिमम प्लस 100 रख सकता हूं? बिल्कुल। तो मिनिमम प्लस 100 इक्वल्स टू, अब हमारे पास जो मैक्सिमम है वो मुझे पता है, क्वेश्चन ने दिया हुआ है मैक्सिमम 500 यूनिट है, मैक्सिमम हो गया हमारे पास 500 units plus minimum divided by 2, 2 सामने चला जाएगा, 2 मिनिमम प्लस 200 यूनिट्स, 2 सामने जाएगा, दोनों में मल्टीप्लाई होगा, इक्वल्स टू 500 यूनिट्स प्लस मिनिमम। मैं करता हूं स्टेप बाय स्टेप जिससे हर बच्चे को समझ में आए। देखिए मेरी पोजीशन समझिए, मेरा टारगेट है कि हर बच्चे को समझ में आना चाहिए। कुछ बच्चों का मैथ फास्ट होगा, वो इसको शॉर्ट में कर सकते हैं, पर मैं इस तरह से समझाऊंगा स्टेप बाय स्टेप किस तरह से चल रहा है, अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। ओके, अब हमारे पास 200 यूनिट है, सामने जाकर माइनस हो जाएंगी, 300 हो जाएगा। मिनिमम यहां पर आकर 2 मिनिमम में से माइनस हो जाएगा, तो हमारे पास सीधा सीधा आ जाएगा minimum consumption rate equals to 300। Okay, ये कैसे करा मैंने एकदम से, ये 500 है, ये 200 है, 200 जाकर माइनस हो गया, 300 हो गया, ठीक है। ये मिनिमम है, ये सामने गया और 2 मिनिमम में से माइनस हुआ तो 1 मिनिमम बचा, तो आपके पास मिनिमम इक्वल्स टू 300 यूनिट्स आ गया। अब अगर हमें एवरेज निकालना है तो सिंपल, अब एवरेज के लिए आप या तो मिनिमम प्लस 100 ले लो सीधा, या फिर मैक्सिमम मिनिमम डिवाइड बाई 2 ले लो, किससे भी लो, दोनों से आंसर एक ही आएगा। 500 प्लस 300 डिवाइड बाई 2, 400 यूनिट्स। ओके, ये हमारे पास कंजम्पशन वाला काम खत्म, कंजम्पशन रेट का काम खत्म हो गया।
ठीक है, बिल्कुल सिंपल था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी, एकदम आसानी से समझ में आ गया। मैक्सिमम कंजम्पशन हो सकती है, मिनिमम हो सकती है, एवरेज हो सकती है। बच्चों वाला बिल्कुल खेल चल रहा है, बिल्कुल बच्चों वाला। ठीक है, ये हमारे पास था जो स्टॉक लेवल के लिए हमें कंसेप्ट चाहिए। Concept number one, consumption rate का पता होना चाहिए, कंजम्पशन रेट क्या होती है। क्वेश्चन के अंदर मैक्सिमम, मिनिमम और एवरेज कंजम्पशन आपको मिलेगी। इसके बाद में हमारे पास एक दूसरी टर्म है, सेकंड टर्म, लीड टाइम। इसे हम डिलीवरी पीरियड और री ऑर्डर पीरियड भी बोलते हैं। लीड टाइम, डिलीवरी पीरियड या फिर री ऑर्डर पीरियड। इसका मतलब होता है कि आप जब सामने वाले को, सप्लायर को कहते हो कि मटेरियल भेजो, उसे ऑर्डर देते हो, तो जब आप सप्लायर को ऑर्डर देते हो तब सप्लायर के यहां से बताइए क्या आपने ऑर्डर दिया, हेलो हाँ सप्लायर भाई साहब जरा दस हजार यूनिट भेज दो, आपने बोला और खटैक जादू से आपके स्टोर में सामान आ गया। आंसर इज नो, सामान आने में समय लगेगा, यही है लीड टाइम। तो सामान आने में लगने वाला समय, time to get an order from supplier, supplier से ऑर्डर आने में लगने वाला समय, ये बहुत छोटा सा है, दो चार मिनट का ही बचा है ये। <clears throat> अब हमारे पास जो सिचुएशन आने वाली है, सप्लायर, ओके, हमारा ये रहा स्टोर। अभी हमने जो ऊपर देखा था वो स्टोर और फैक्ट्री के बीच का कनेक्शन था। अगर आप कंजम्पशन को देखेंगे तो कंजम्पशन रेट स्टोर से फैक्ट्री में कितना मटेरियल जा रहा है इस बात पर फोकस करता है, ठीक है। और अब जो लीड टाइम है वो सप्लायर से सामान स्टोर में कितने टाइम में आएगा इस बात पर फोकस करेगा। तो ये हमारे पास आ गया ट्रक, ट्रक में रखा है सामान, ट्रक में जो सामान रखा है वो क्या था basically R O Q, order size. तो ट्रक में जो सामान है वो वो सामान है जो हमने ऑर्डर किया है, और जो ऑर्डर किया है अपने सामान उसको बोलते हैं आर ओ क्यू, कि भाई इतना सामान भेज दो, बीस हजार यूनिट, पचास हजार यूनिट। तो इस ये ट्रक यहां से चलेगा और हमारे स्टोर तक पहुंचेगा। ये जो टाइम गैप है, ये टाइम गैप, इस टाइम गैप को हम लोग बोलते हैं लीड टाइम, डिलीवरी पीरियड या फिर reorder period. Okay, reorder period, done. ठीक है, बड़ा सिंपल है, बहुत सिंपल, ये नोट कर सकते हैं आप। टाइम कितना लगेगा ट्रक को हमारे यहाँ पर आने में, उसे बोलते हैं लीड टाइम, उसे बोलते हैं डिलीवरी पीरियड, उसे बोलते हैं रीऑर्डर पीरियड। ओके, बहुत ही सिंपल। ठीक है, इसे नोट कर लीजिए ऐसे ही। ला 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 ला। ठीक है जी, ओके। अब ये जो लीड टाइम है या डिलीवरी पीरियड है, मैक्सिमम, मिनिमम, एवरेज या फिर नॉर्मल। अब जरा आराम से सोचिए, हमने सप्लायर को ऑर्डर दिया, हेलो सप्लायर भाई साहब दस हजार यूनिट भिजवा दो। दस हजार यूनिट क्या है हमारा? आरओक्यू। ठीक है जी। सप्लायर ने कहा अच्छा जी भिजवाता हूं, आराम से। वो कह रहा है भाई सामान भरना है, उनका सामान भर दो ट्रक में। जो लोडिंग करने वाले हैं वो आराम आराम से सामान ट्रक में रख रहे हैं। उसके बाद में ट्रक वाले ने ट्रक स्टार्ट किया, ट्रक चालू हुआ, खिंच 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 खिंच, ट्रक वाला आराम से यूं ही चला चल रहा ही, यूं ही चला चल रहा ही, कितनी हसीन है ये दुनिया, हम्म, गाने गाता हुआ, मस्ती मारता हुआ, इधर देख उधर देख, बीच में कहीं पर पानी पीने का पंप आया लगा दिया, ढाबे पे खड़ा कर दिया, आराम से हल्के हल्के ट्रक लेके जा रहा है, जैसी स्पीड ब्रेकर आ रहा है आराम से रोका, आराम से चढ़ाया, और ट्रैफिक मिल गया उसको रास्ते में, मस्ती मारता हुआ आ रहा है, बहुत ही स्पीड स्लो है, वेरी स्लो स्पीड। बताइए अब टाइम कितना लगेगा? टाइम बहुत ज्यादा लगेगा, दस दिन, बीस दिन, पचास दिन, कितने भी लग सकते हैं। तो मैक्सिमम लीड टाइम कुछ ना कुछ होगा। हम मान लेते हैं कि भाई मैक्सिमम लीड टाइम है हमारा ट्वेंटी डेज के बीस दिन लग जाते हैं। ओके, अब दूसरा है एवरेज या नॉर्मल और तीसरा है मिनिमम। तो एवरेज या नॉर्मल में पहले एवरेज नॉर्मल बताता हूँ। इसके अंदर क्या हुआ, हमने सप्लायर को कहा हेलो सप्लायर भाई साहब और सामान भेज दो। सप्लायर बोला चलो भाई लोडिंग करो। लोग आराम से जो एवरेज टाइम होता है लोडिंग कर रहे हैं। ट्रक वाला भी आराम से 50-60 की स्पीड पे घूं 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 अपना चलता हुआ आ रहा है। ट्रैफिक वगैरह भी नॉर्मल मिला, कोई दिक्कत नहीं है। ये हुई एवरेज स्पीड। तो हम मान लेते हैं ये है जी हमारी 15 डेज, 15 दिन। ओके, कि 15 दिन लग जाते हैं सामान आने में, दूर से आ रहा है सामान। इसके बाद में तीसरी सिचुएशन है, हमने सप्लायर को कहा हेलो सप्लायर भाई साहब और सामान भेज दो। लोडिंग भी फास्ट हुई और जो ट्रक चलाने वाला है, जो ट्रक ड्राइवर है, वो एकदम यंग है, आप लोगों के जैसा है। उसने लिया ट्रक, ट्रक के दोनों टायर आ गए और शू शा माइकल शूमाकर बन के वो पूरा खड़ैक, और वो पहुँच गया। बहुत फास्ट स्पीड भाई, जवान लोग हैं, जवान हो आप लोग, आपकी स्पीड इसी तरह से रहती है। तो ये आ गया मिनिमम। 10 डेज में ही आपके पास सामान को ले आया। ट्रक दौड़ रहा है 100 की 150 की स्पीड पे, घूं घाट, आगे वाले टायर उठे बड़े, हवाई जहाज उड़ रहा है, ट्रक थोड़ी चल रहा है। तो जी स्पीड फास्ट हो गई। मिनिमम लीड टाइम, अब जरा बताइए, मैक्सिमम लीड टाइम ज्यादा से ज्यादा समय लगेगा, धीमा काम चल रहा है। मिनिमम लीड टाइम फास्ट काम चल रहा है। और एवरेज लीड टाइम यानी जनरली जो लगता है। इसके अलावा एक होता है emergency lead time. Emergency lead time के अंदर फास्टेस्ट स्पीड होती है और बेसिकली इसमें हम ट्रांसपोर्टेशन के तरीके चीजें बदल देते हैं। जैसे कई सारे कोरियर सर्विस हैं, डीटीडीसी, ट्रैकॉन, एक सर्विस है ब्लू डार्ट। ब्लू डार्ट 24 घंटे के अंदर डिलीवर कर देता है, वो फास्टेस्ट है। लेकिन ब्लू डार्ट के चार्ज बहुत ज़्यादा होते हैं। जहाँ डीटीडीसी या ट्रैकॉन या कोई भी कंपनी नॉर्मली 300-400 रुपये कोरियर के लेती है, वहीं ब्लू डार्ट डेढ़ दो हज़ार रुपये कोरियर के ले लेती है। तो अगर कोई इमरजेंसी हो गई, एकदम मान लो आपके यहाँ पे बारिश हुई और पूरे स्टोर का सामान रॉ मटेरियल सारा का सारा पानी में भीग गया और सारा खराब हो गया, अब फैक्ट्री आपकी बंद होने वाली है, इसी चक्कर में फैक्ट्री बंद पड़ी है जब रॉ मटेरियल नहीं है तो। अब आपको फैक्ट्री जल्दी से स्टार्ट करनी है, रॉ मटेरियल है नहीं, तो ऐसे में इमरजेंसी में हम ट्रांसपोर्ट का तरीका बदल देते हैं। तो हो सकता है कि अब हम ट्रक से नहीं, हम बोले हवाई जहाज से माल भेज दो, या फिर आप ट्रक से सड़क पे ट्रैफिक मिल सकता है, ट्रेन से सामान भेज दो, या ट्रक की कोई ऐसी सर्विस लें जो एक स्पेसिफिक सर्विस बहुत फास्ट चलती हो। तो ऐसी सिचुएशन इमरजेंसी लीड टाइम की होती है, इसकी कोई कैलकुलेशन नहीं होती, ये क्वेश्चन आपको खुद बताएगा। जैसे मान लो 4 डेज के 4 ही दिन में सामान आ जाएगा, तो हमें इमरजेंसी लीड टाइम से कोई लेना देना नहीं है, वो क्वेश्चन खुद बताएगा। हमारा फोकस रहेगा मैक्सिमम, एवरेज और मिनिमम लीड टाइम के ऊपर। अब जरा देखिए, एग्जाम्पल वन, क्वेश्चन कैसे कैसे चलेंगे आपके पास, बड़ा सिंपल है। मैक्सिमम लीड टाइम टेन डेज है, मिनिमम लीड टाइम आपका है six days. Calculate average lead time. Solution, average lead time equals to maximum plus minimum divided by two. Same वही है सब कुछ, मैक्सिमम मिनिमम के खेल खेलता है बस एग्जामिनर। तो ten plus six divide by two, eight days. Okay, बिल्कुल वही सारे एग्जाम्पल वही हैं, इसलिए इतने एग्जाम्पल भी नहीं है इसमें, कम रहेंगे। Example two, maximum lead time twenty days, average lead time sixteen days, calculate minimum lead time. Minimum lead time आपको बताना है। Okay, solution, average lead time equals to maximum plus minimum divided by two. Average lead time आपके पास है सिक्सटीन डेज, मैक्सिमम है twenty days plus minimum divided by two. Two चला जाएगा सामने, थर्टी टू हो गया, थर्टी टू में से ट्वेंटी माइनस हो जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। Minimum lead time twelve days. Okay, maximum lead time ten days.
Difference between minimum and average lead time equals to 3 days. Calculate average and minimum lead time. आपको मिनिमम और एवरेज लीड टाइम निकालना है, ठीक है। ये लास्ट है एग्जाम्पल है, काम खत्म। प्रोबेबिलिटी वाले और वैसे वाले करने की कोई जरूरत नहीं है, उसका आइडिया है हमें। अब जब क्वेश्चन आएँगे उसके क्वेश्चन में देखेंगे। ये जो हमारे पास एग्जाम्पल नंबर 3 है, आपके पास 2 मिनट का टाइम है, आप लोग इसे खुद सॉल्व करने की कोशिश करिए, अपने आप से सॉल्व करने की कोशिश करिए। 2 मिनट नहीं, 1 मिनट का टाइम है, कोशिश करिए, हो जाएगा। मैक्सिमम लीड टाइम दिया हुआ है, मिनिमम और एवरेज लीड टाइम के बीच में गैप दिया हुआ है, कोशिश करके देखिए। हम्म, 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 हम्म।
Average lead time में से मिनिमम लीड टाइम हटाएँगे तो तीन दिन आ जाएगा, दोनों का डिफरेंस थ्री डेज है। Average equals to minimum plus three days आ गया। एवरेज का फॉर्मूला होता है maximum minimum by two. Okay, अब हमारे पास हम एवरेज की जगह पर रख सकते हैं मिनिमम प्लस थ्री डेज, तो minimum plus three days equals to maximum हमें दिया हुआ है ten days plus minimum divided by two, two सामने आ जाएगा, two minimum plus six days equals to ten days plus minimum. अब जो मिनिमम है सामने आकर टू में से माइनस हो जाएगा, मिनिमम बचेगा, जो सिक्स है वो टेन में से जाकर माइनस हो जाएगा, तो minimum lead time equals to four days and average lead time equals to ten plus four by two seven days. कहानी खत्म। ये हमारे पास कुछ रेलिवेंट आइटम थे जो हमें स्टॉक लेवल्स के लिए चाहिए थे। हम कंजम्पशन रेट को समझ चुके हैं, हम लीड टाइम को समझ चुके हैं। अब जो स्टॉक लेवल्स का कंसेप्ट है, कल हम स्टॉक लेवल का कंसेप्ट करेंगे, बहुत सिंपल कंसेप्ट है। ये चीज समझ में आ गई तो अब स्टॉक लेवल आपका चुटकियों पे निकलेगा और उसके बाद में हम स्टॉक लेवल के क्वेश्चंस देखेंगे। ईओक्यू और स्टॉक लेवल जैसे ही खत्म होगा आपका ये चैप्टर ऑलमोस्ट डन है। उसके बाद छोटे-छोटे से कंसेप्ट है, करेंगे तो हम सब कुछ, लेकिन मेन इंपॉर्टेंट पोर्शन आपका 85% पोर्शन खत्म हो जाएगा। तो कल हम लोग मिलते हैं और कल स्टॉक लेवल्स को आगे बढ़ाते हैं। जो कराया है वो पढ़ के आइएगा, जो होमवर्क दिया है वो क्वेश्चन करके आइएगा। ओके जी, सभी को टाटा बाय बाय।